नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। और आज हमने पढ़ने, हम लोग पढ़ने वाले हैं digestive system. ठीक है, मैं भी यहाँ पर ठीक शेयर करने का काम कर रहा हूँ, आप लोग भी शेयर कर दीजिए ताकि जिनको ज़रूरत है ठीक वहाँ तक क्लासेस जो है पहुँच जाए। ठीक है, तो शेयर कर देता हूँ मैं भी। चलिए, ये हो गया शेयर करने का काम। Good morning, good morning all of you. आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ईशान पांडे जी जय जोहार। सुघर बिहानिया सर, बिल्कुल सुघर बिहानिया यार। ठीक है, देखिए जैसे हम लोग कल हम लोग चर्चा किए थे, आज आप एक काम कीजिएगा, कॉपी और पेन लेके बैठ जाइएगा। जैसे हम लोग digestion के जब डीप पार्ट में चलेंगे, शुरू में जब introduction है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहाँ तक सब बढ़िया चलेगा। लेकिन जैसे हम अंदर की ओर जाएंगे, जहाँ पर हमको चीज़ों को लिखना पड़ेगा एक फ्लो चार्ट में, वहाँ पर आपको कॉपी की ज़रूरत होगी। Good morning Yogita, Lakheshwar, Preeti, Kanta Prasad, Swati, Digvijay Dewangan, Saurabh, Vedika, Lucky, Gautam, Deepanjali, Anwar, नमस्ते मास्टर जी, नमस्ते विद्यार्थी जी। चलिए बढ़िया है, ठीक है, चलिए ठीक है, अब हम क्लास चालू करेंगे। लेकिन फिर वही है, मैं आपको बताया हूँ कि जब तक हम इसका introduction पढ़ रहे हैं, ठीक है, यानी कि जब प्रारंभिक है, ठीक है, तो उस समय तक यहाँ पर कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन आपको कॉपी और पेन लेके बैठना है। जैसे हम एक फ्लो चार्ट बनाते हुए चलेंगे, जैसे digestion देखिएगा, digestion जब मुख में होता है, जब पेट में होता है, जब छोटी आंत में, जब बड़ी आंत में, तो ये स्लाइड में काफ़ी अलग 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 स्लाइड में आएगा। और जो इसमें हम केमिकल कंपोजिशन का नाम पढ़ेंगे, ठीक है, वो आपको थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है, जैसे पॉलीसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, तो इस टाइप की चीज़ों को अगर आपको समझना है, कॉपी और पेन लेके बैठिएगा आप, ठीक है। चलिए दीपांजलि जी, कल का मज़ा आ गया था सर क्लास, ठीक है। आज थोड़ा सा ठीक गियर जो है तीसरे गियर तक ही रखना है, चौथे में नहीं लगाना है, लेकिन थोड़ा लंबा क्लास जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। योगिता, पहली बार बायो इतनी अच्छे से समझ आया sir, thank you sir, thank you भाई, आपको समझ में आ रहा है वो भी थैंक यू है, ठीक है, क्योंकि वही होता है ना समस्या। सुखवीर सर भी आ चुके हैं अब, good morning sir, Sukhveer sir, Preeti ji good morning. ठीक है, चलिए जुड़ते रहिए, थोड़ा सा दो मिनट हम एक मिनट और दे देते हैं समय, ठीक, ताकि जब इंट्रोडक्टरी पार्ट छूट जाता है तो बाकी लोगों को दिक्कत मत हो। तो digestive system के बारे में फिर बता दे रहा हूं कि आप जो है कॉपी और पेन लेके बैठे रहिए, कोई भी चैप्टर की बात है, ठीक है, कुछ ऐसे चीज़ें होती है जो हमको एक लाइन से हमको समझाना होता है, ठीक है। ईशान पांडे जी बायो समझ में नहीं आता था सर, अब समझ में आ रहा है, चलो यार बढ़िया है, ठीक है। देखो बायो में क्या है, एक्चुअली में क्या है कि science की चीज़ें हैं जो देख के समझी जा सकती है, इस टाइप से पिक्चर के रूप में, डायग्राम के रूप में, और हम केवल पढ़ें थ्योरी के रूप में, जैसे व्हाइट बोर्ड में हमने लिख दिया, ठीक है, तो उससे काम नहीं चलने वाला है। काम कैसे चलेगा भी, जो चीज़ें हो रही है, जो आपके अंदर हो रहा है, उसको आप थोड़ा सा हल्का सा विजुअल, विजुअलाइज करो, ठीक है। तो हम यार, हमारा प्रयास यही है कि चीज़ों को हम विजुअलाइज करें और आगे पढ़ते हुए चलें, ठीक। तुषार सिंह सर कल का क्लास ठीक था सर, वही स्पीड में पढ़ाओ सर। सो देखो भाई स्पीड का वही बात कर रहा है, ठीक है। चलिए अब हम क्लास हम चालू करते हैं, तो ध्यान हो जाइए, सतर्क हो जाइए, ठीक है। अब हम देखते हैं, मेरा फोकस थोड़ा सीधा रहेगा digestive system के बारे में। What is mean by digestive system, पाचन तंत्र किसे कहते हैं। सामान्यतः हम देखिए, ठीक है, सुबह उठे हमने नाश्ता किया, दोपहर भी खाना किया, शाम को भी खाना खाया। हमने कभी ये सोचा है कि भाई हम जो खाना खा रहे हैं, ठीक है, वो कैसे हमको एनर्जी दे रहा है? कभी नहीं सोचा, ठीक। जब मान लो, अगर मान लो कोई बंदा बायो का स्टूडेंट नहीं है, उसके अलावा किसी से भी पूछो, अभी भी कोई भी रास्ता में चल रहा है, उसको पा, जो पा, मतलब जिसने स्टडी नहीं किया है पाचन तंत्र को बहुत अच्छे से, बायो को, तो उससे अगर पूछोगे तो उसके लिए मिरेकल है कि है क्या, ठीक। तो पाचन तंत्र क्या होता है, किसी भी लिविंग बीइंग की बात कर रहे हैं, किसी भी जीव की बात कर रहे हैं, पाचन तंत्र एक ऐसा तंत्र होता है जो भोजन को अंतर्ग्रहण करने के बाद उसको पचाता है। पचाता है का मतलब ये हो गया जो फूड होता है कि कॉम्प्लेक्स, ध्यान रखिएगा, कोई भी भो-, भो-, भोजन खा रहा है, जैसे चावल खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स होता है, इसमें विटामिन, प्रोटीन जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, इसको हमारा शरीर जल्दी से एब्जॉर्ब नहीं कर सकता और इसी को हमारा शरीर क्या करता है, धीरे धीरे तोड़ के छोटे फॉर्म में लाता है, ठीक है। चलिए वेदिका, हे भगवान कोई जहर दे दो मुझे, हाय मेरा नेटवर्क, क्या हो गया वेदिका को। जहर क्या जरूरत है भाई, पाचन है, सब पच जाएगा। आजकल जहर भी ठीक से नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा है ना, ठीक, उसमें भी मिलावट है। चलिए उसमें भी ठगी का शिकार हो जाओगे। अब समझो digestive system जैसे मैंने बताया, चलिए यहां से देखते हैं।
अच्छा अनवर स्कूल टाइम में स्ट्रांग था, अब कमजोर हो गया क्या? पोषण नहीं दे रहे हो ठीक से लगता है। अनवर जो है स्कूल टाइम में मेरा science बहुत स्ट्रांग था, अब पोषण की कमी के कारण उसका science कमजोर हो गया है। ठीक है, चलो चलिए अब ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने आपको बताया कि ये महोदय मान लो ठीक फूड इंटेक कर रहे हैं, यहाँ से भोजन कर रहे हैं, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो भोजन क्या होता है, कोई भी भोजन अगर हम ध्यान रखें तो कॉम्प्लेक्स होता है। सबसे पहले कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स का मतलब हो गया वह अपने जटिल रूप में होता है। ठीक, जटिल, देखो भाई पेन का सिलेक्शन जटिल, जटिल होता है। कहने का मतलब जो हम खा रहे हैं इसी में विटामिन है, इसी में प्रोटीन्स है, ठीक है, इसी में बाकी जितने पोषक तत्व हैं, ठीक, वो सारे के सारे चीज़ें हैं। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा ये इसी चीज़ को हमारा बॉडी जो है डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है। ठीक है, डायरेक्टली एब्जॉर्ब करने के लिए क्या होता है भाई, ठीक है, डायरेक्टली देखिए आप लोग आपस में बहुत चैट करते हो, ठीक है। श्वेता सिंह, मेरा प्री में नहीं हुआ था, क्या नहीं हुआ? सेड हूँ, अच्छा प्री में नहीं हुआ, थोड़ा सा फोकस इधर करिएगा, ठीक है। इसी कॉम्प्लेक्स फूड को हमारा शरीर क्या करता है, अपने पाचन योग्य बनाता है, अर्थात जटिल से क्या बनाता है, सरल बनाता है, ठीक, यानी कि कॉम्प्लेक्स से इसको सिंपल करता है, तब कहीं जाके हमारा बॉडी जो है इसको एब्जॉर्ब करता है। ध्यान रखिएगा, एब्जॉर्ब करता है। चलिए अब देखिएगा यहाँ पर, तो पाचन तंत्र एक ऐसा तंत्र है या पाचन एक ऐसी क्रिया है, ध्यान रखिएगा, जिसमें जटिल भोज्य पदार्थों को अर्थात कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपलेस्ट फॉर्म में तोड़ा जाता है, ठीक है। और इसके लिए केवल केवल ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि केवल पाचन तंत्र में पेट में होता है या छोटी आंत या बड़ी आंत होता है, तो ध्यान रखिएगा पाचन के लिए जो भोजन का मार्ग है, ठीक है, वो मुख से लेकर गुदा द्वार तक होता है। तो भोजन इस मार्ग से आता जाता है या जाता है कहना चाहिए, वन वे से वन वे ट्रैफिक रहता है, टू वे ट्रैफिक नहीं होता है। लेकिन इसके सहयोग के लिए, ठीक है, बहुत सारे ग्लैंड्स होते हैं, पाचक ग्रंथियां होती हैं जो पाचन कार्य में सहयोग प्रदान करती है। आया समझ में? ठीक है, चलिए अब देखिएगा यहां पर पाचन को हम समझ रहे हैं तो पाचन में दो चीजें हो गई। पहला हो गया हमारे शरीर का मुख से लेकर गुदा द्वार तक का जो भी हमारा सिस्टम है, और दूसरा हो गया हमारे पाचक ग्रंथियां यानी कि डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। अब इन दोनों को हम अलग-अलग सेपरेट करते हुए पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक। अब देखिएगा हम पढ़ते हैं यहाँ पर दो अलग-अलग चीजों को। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा इस digestive system में, देखिए यह digestive system अर्थात पाचक तंत्र या पाचन तंत्र, आप इसको फोकस करके रखिएगा। ये क्या है भाई? पाचन तंत्र, आराम से समझिएगा, पाचन तंत्र दो अलग-अलग है, अलग-अलग है नहीं मतलब मैं कलर अलग-अलग यूज कर रहा हूं। चलिए देखिएगा हमने यहां पर लिखा है एलिमेंट्री कैनाल और दूसरा लिखा है डाइजेस्टिव ग्लैंड, अर्थात पाचक तंत्र को दो अलग-अलग डिवाइड में करते हैं, दो अलग-अलग वर्ग बनाते हैं। पहला हो गया जिसमें से भोजन जो है नीचे की ओर जाता है, ये भोजन का मार्ग है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, आहार नाल कहते हैं। समझिएगा इसको क्या कहते हैं भाई, इसको इसको हम कहते हैं आहार नाल।
आहार नाल। आहार नाल जो होता है, जिसको हम इंग्लिश में एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं, ये मुख से लेकर गुदा द्वार तक होता है, फ्रॉम माउथ टू एनस। ध्यान रखिएगा, माउथ से लेकर कहां तक होता है, एनस तक होता है। दूसरे तरफ होते हैं, ठीक है, देखिए इसमें पाचक रस नहीं मिलते हैं, पाचक ग्रंथियां नहीं पाई जाती है। और पाचक ग्रंथि का काम है पाचक रस का क्या करना, सिक्रेशन करना। और पाचक रस जो है पाचक ग्रंथियों में पाए जाते हैं, इसलिए हमने अलग से यहाँ पर पाचक ग्रंथियों का वर्गीकरण किया है। यह है पाचक ग्रंथि, ध्यान रखिएगा, पाचक ग्रंथि। अब इन्हीं ग्रंथियों के माध्यम से बहुत सारे ऐसे एंजाइम निकलते हैं जो पाचन में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। चलिए दिव्या, कमलेश, दीपांजलि, चलिए आया समझ में? चलिए ठीक, अब ध्यान रखिएगा भोजन का जो मार्ग है, इस भोजन के मार्ग को हम यहां समझते हैं। ठीक, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं यहां, ठीक, चीजें छुप गई थी। पहला है हमारा, ध्यान रखिए, माउथ। माउथ का मतलब होता है मुख। इसी मुख के माध्यम से हम भोजन को इंटेक करते हैं, अंतर्ग्रहण करते हैं। आया समझ में? ठीक है, मुख से फ्रैंक्स में जाता है, यानी जिसको ग्रसनी कहते हैं हम, ध्यान रखिएगा, ग्रसनी कहते हैं। ठीक है, उसके बाद इसोफेगस यानी ग्रास नली में जाता है, ध्यान रखिएगा, ग्रास नली कहूं या आहार नली भी कहूं तब भी काम चल जाएगा। आहार नाल का ही इसोफेगस काम है, ध्यान रखिएगा। stomach, stomach को हम उदर कहते हैं, उदर। ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में जाता है, उसके बाद भोजन, आराम से समझिएगा, छोटी आंत, उसके बाद भोजन जो है बड़ी आंत में जाता है और बड़ी आंत के बाद भोजन जो है गुदा द्वार द्वारा बाहर निकल जाता है, ध्यान रखिएगा, एनस के द्वारा बाहर निकल जाता है। ठीक है, आया समझ में यहां तक? ठीक है, चलिए, हाँ बत्तीस फीट का होता है, जरूरी है, लेकिन उतना फैक्चुअल हम बताएंगे तो फिर अब दिमाग खराब हो जाएगा। माउथ जो है, ठीक, मतलब भोजन जो है पहले मुख में जाएगा, माउथ में, फिर ग्रसनी, ग्रास नली, फिर उदर, फिर छोटी आंत, बड़ी आंत, गुदा द्वार। अब ध्यान रखिएगा, भोजन का पाचन मुख से ही हो जाता है, इस चीज को समझिएगा। ठीक है, भोजन का digestion कहाँ से चालू हो जाता है? तो भोजन का digestion जो है माउथ से ही चालू हो जाता है। देखिए पीटी और मेंस का जहां तक सवाल है रानू, तो मैं बता दूं कि चीज़ें जो है यही रहता है। ठीक है, अब इसको समझ कैसे रहे हैं, वहां पर अप्लाई कैसे कर रहे हैं, वही होता है। ठीक है, कंटेंट अगर digestive system Prelims में है तो digestive system जो है मेंस में भी है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और पाचन अगर आपसे जैसे पूछ दे, मुख में होने वाले पाचन बताइए या पेट में होने वाले पाचन की क्रिया को समझाइए, तो सब हम समझने वाले हैं। ठीक है, पाचक ग्रंथियों के बारे में बताइए तो वो भी हम समझने वाले हैं। ठीक है, अब आ जाइए हम डाइजेस्टिव ग्लैंड के बारे में देख लेते हैं, पाचक ग्रंथियों के बारे में देख लेते हैं। तो पाचक ग्रंथि सबसे पहली ग्रंथि समझिएगा लार ग्रंथि है, सलाइवा ग्लैंड जिसको कहते हैं, लार ग्रंथि, लार ग्रंथि। ठीक है, दूसरा है गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक मतलब जठर ग्रंथि, समझिएगा आराम से, जठर ग्रंथि। तीसरा है लीवर, लीवर का मतलब होता है यकृत, यकृत। और चौथा है पेनक्रियाज, पेनक्रियाज का मतलब होता है अग्नाशय, अग्नाशय। फिर है इंटेस्टाइनल ग्लैंड मतलब आंत्र ग्रंथि, आंत्र ग्रंथि यानी आंतों से भी, ठीक है, बहुत सारे पाचक रस निकलते हैं। समझिएगा इस चीज को, आंतों से भी बहुत सारे पाचक रस निकलते हैं और इन सभी का प्रमुख काम यह है पाचन करना। ठीक है, क्या करना भाई? पाचन करना। आया समझ में? ठीक है, अब समझिएगा इस चीज को। देखो हमने भी ये बता दिया, यहां पर एक आइडियल एक डायग्राम है, इस डायग्राम को आप थोड़ा समझिए। ठीक, सबसे पहले भोजन जो है कहाँ जाता है? माउथ में जाता है। ठीक है, उसके बाद ध्यान रखिए यहीं पर तीन अलग अलग सलाइवा ग्लैंड रहते हैं, इसको हम अलग से पढ़ने वाले हैं स्पेशल। ठीक है, मुख के देखिए माउथ के बाद ये जो आपका मुख गुहा होता है, जिसको हम इंग्लिश में बकल कैविटी कहते हैं, हिंदी में कहेंगे मुख गुहा, इंग्लिश में कहेंगे बकल कैविटी। ध्यान रखिए बकल कैविटी। ठीक है, अब ये जो है फेरेंक्स में यहां पर जो आएंगे तो आपको एक कॉमन पास है। कॉमन पास का मतलब जिस मार्ग से भोजन आता है, ठीक है, सांस भी उसके ऊपर नाक से आता है, तो ध्यान रखिए दोनों एक जगह मिलता है और उसी का नाम है फेरेंक्स। ध्यान रखिए ग्रसनी, अर्थात ये कॉमन पैसेज है। ठीक है, ये जो ध्यान रखिए यहां पर ग्रसनी है, ग्रसनी, ये ग्रसनी जो है ये कॉमन पैसेज है वायु के लिए भी और साथ ही साथ ध्यान रखिएगा फूड के लिए भी। आपसे ये प्रश्न पूछा जा सकता है, समझिएगा इस चीज को कि फूड का और एयर का दोनों का कॉमन पैसेज कौन है। ठीक है, चलिए अभी भी चल रहा है गुड मॉर्निंग, बढ़िया बात है। चलिए ठीक, ग्रसनी, अब देखा है ग्रसनी से ही ध्यान रखिएगा भोजन का जो थोड़ा सा आगे जाएगा तो वो दो अलग अलग मार्ग में चला जाएगा। एक आएगा मार्ग, ठीक है, जो फेफड़ों में जाएगा, भोजन नहीं जाने वाला है, वायु जाएगा। यहां से एक मार्ग होगा, एक पाइप होगा जो लंग्स में चला जाएगा। ध्यान रखिएगा यहां पर मैं फेफड़ा को कुछ इस प्रकार से यहां पर बना रहा हूं। चलो ये इस प्रकार से फेफड़ा है, ये देखो इस टाइप से फेफड़ा हो गया यहां पर, ठीक है। और भोजन है नीचे की ओर चला जाता है, अर्थात ठीक है ग्रसनी के बाद यहां से दो अलग अलग मार्ग हो जाते हैं भोजन के। अब मैं आपको समझा दूं, ठीक है, भोजन के लिए देखिए मैंने अभी जैसे बताया ये दो पाइप है, एक पाइप नीचे चला गया और एक पाइप इधर फेफड़े के लिए आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर दो अलग अलग छिद्र पाए जाते हैं, समझो इस चीज को, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। इसको हम किस नाम से जानते हैं, ठीक है, और इसको किस नाम से जानते हैं, तो इसको हम ग्लोटिस के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा ग्लोटिस, ठीक है। ये जो फेफड़े की ओर आ रहा है, ठीक है, उस पाइप का जो स्टार्टिंग सिरा है उसको ग्लोटिस कहते हैं, ठीक है। और उसी ग्लोटिस के ऊपर एक घंटी नुमा संरचना है, ठीक, घाटी नुमा कहना चाहिए, इसी के ऊपर एक ऐसा फ्लैप बना हुआ है, ढक्कन, और इसी ढक्कन को हम एपिग्लोटिस कहते हैं, एपिग्लोटिस। ध्यान रखिएगा एपिग्लोटिस, इसका काम समझिएगा। जब कभी भी हम भोजन करते हैं तो देखिएगा कभी-कभी क्या होता है, भोजन का कुछ पार्टिकल, ठीक है, मुख मार्ग में पेट के जाने के बजाय थोड़ा सा फेफड़े वाले मार्ग में आ जाता है। तो यहां से क्या होता है, ठीक है, हमारा जो लंग्स है वो फेफड़ा आपका क्या कहते हैं, फेफड़ा, लंग्स की बात नहीं कर रहा, फेफड़ा, ठीक, फेफड़ा मतलब हो जाएगा हमारा लंग्स। ये जोर से हवा भेजता है, ठीक है, हवा भेजता है, इसका मतलब क्या हो गया, ठीक, ये भोजन जो है वापस यहाँ चला जाए। कहने का मतलब मेरा ये है कि कभी-कभी कुछ फूड पार्टिकल जो है वायु वाले पाइप में जाने का प्रयास करते हैं, अगर वो चला जाएगा तो ध्यान रखना फेफड़े में पहुंच जाएगा। इसलिए हमारा शरीर का मैकेनिज्म ऐसा है कि उसको बाहर भेज देता है। और सामान्यतः ये जो एपिग्लोटिस है, भोजन जैसे आता है तो एपिग्लोटिस जो है इस मार्ग को बंद कर देता है, इस वाले को। आ रहा है समझ में कि नहीं? भोजन जैसे नीचे की ओर आता है तो एपिग्लोटिस ग्लोटिस को बंद कर देता है, यानी वायु वाले मार्ग को बंद कर देता है। भोजन जैसे वहां से नीचे गया फिर वो खुल जाएगा। कहने का मतलब देखो, हम सांस भी ले रहे हैं और उस समय हम खाते भी रहते हैं, सांस भी ले रहे हैं, खाते भी रहते हैं, बात भी करते रहते हैं, एक ही समय कितने एक समय में कितने काम करते रहते हैं। लेकिन हमारा शरीर का मैकेनिज्म ऐसा है, हमारा नर्वस सिस्टम इसको ऐसा कंट्रोल करके रखा है कि खा रहे हैं तो भोजन नीचे जा रहा है और जो सांस ले रहे हैं तो वो फेफड़े में जा रहा है। ठीक, दोनों का सेम रोड है भाई, बस जो है एक जगह से दो अलग-अलग ब्रांचेस जा रहा है। ठीक है, आया समझ में? चलिए अब ध्यान रखिएगा, भोजन जो है इसोफेगस के माध्यम से अंदर की ओर आ रहा है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसोफेगस के माध्यम से। यह है stomach, ठीक, उधर stomach के बाद भोजन जो है यहाँ छोटी आंत में आता है। जो छोटी आंत के तीन हिस्से, पहला होता है डेडुनम, दूसरा होता है जेजुनम और तीसरा होता है इलियम। ठीक है, उसको डीप में हम आगे पढ़ेंगे, समझिए। उसके बाद भोजन जो है ठीक बड़ी आंत के माध्यम से, ठीक है, कहाँ चला जाता है, मल द्वार के द्वारा बाहर निकल जाता है। अब हम पढ़ते हैं स्पेशली एक एक करके। ये केवल एक introduction था, यहाँ तक मामला क्लियर है और नहीं भी क्लियर है ये सारी चीज़ें, तो आगे इसका कई बार रिवीजन है, कई बार रिपीट होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हुए हम इसको देखते हैं यहाँ पर। तो मुख में सबसे पहले हमको दांत में पढ़ना है। ठीक है, मुख में हमको इंग्लिश में समझ नहीं आ रहा है, नहीं आता, ठीक है, मैं तो दोनों बता रहा हूँ ना। ठीक है, देखिएगा मुख में, अच्छा ये भी बता दोनों को दे रहा हूं कि कुछ जो काम है, ठीक है, कुछ जो वर्ड्स हैं वो वर्ड्स जो है थोड़ा आसानी से समझ में आता है इंग्लिश में ही, ठीक है, इसलिए मैं हिंदी भी बताऊंगा, चिंता मत करना, हिंदी रखा हूं, इंग्लिश में आपको बताऊंगा ही। हम पढ़ लेते हैं मुख के बारे में। भोजन जब हम मुख से जब ग्रहण कर रहे हैं तो मुख के बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा, मुख के बारे में पढ़ रहे हैं तो ये रहा आपका मुख, देख रहे हो, ठीक है, कितना अच्छा दिख रहा है, लेकिन वास्तव में इतना अच्छा दिखता है क्या? नहीं दिखता है। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा, यहां पर आराम से देखिएगा, यहां पर दांते, ठीक है, दांत जो है इस सॉकेट में फिट है। सॉकेट में फिट है का मतलब जो मानव का दांत होता है, ठीक है, वो एक गर्त में सेट होता है, गर्त में, इसलिए मानव को क्या कहते हैं हम भाई, ध्यान रखिएगा, ठीक है, गर्त दंती कहते हैं। समझिएगा एक एक करके, मानव को क्या कहते हैं, गर्त दंती। तीन अलग अलग नाम है, गर्त दंती, विषम दंती और द्विबार दंती। ठीक है, तीन चीजें हैं, ध्यान रखिएगा, गर्त दंती, विषम दंती और द्विबार दंती। ठीक है, और ये है क्या, ठीक है, इसके बारे में आपको बता रहा हूं, ठीक, तीनों चीज को बारे में बता रहा हूं, ठीक है, समझिएगा इस चीज को।
पहला ध्यान रखिएगा विषमदंती। विषमदंती का मतलब ये होता है, ठीक है, कि मानव में अलग अलग प्रकार के दांत होते हैं। क्या होता है भाई? अलग अलग प्रकार के दांत होते हैं, एक जैसा दांत नहीं होता है, ठीक है। देखिए सामने इंसाइजर होता है, कृदंत होता है, उसके बाद रदनक होता है जिसको कैनाइंस कहते हैं, उसके बाद प्रीमोलर होता है, फिर मोलर होता है, ठीक है। तो अलग अलग प्रकार के दांत होते हैं, इसलिए मनुष्य को हेट्रोडोंट के नाम से भी जानते हैं। मतलब उसका जो ठीक दंत है, ठीक है, दांत को हम किस नाम से जानते हैं? हेट्रोडोंट, यानी विषमदंती है। क्या है भाई विषमदंती? अलग अलग प्रकार के दांत हमारे मुख में हैं। आया समझ में? दूसरा आ जाइए थीकोडोंट। थीकोडोंट का मतलब होता है गर्तदंती, यानी कि ये जो दांत है, देखो इस प्रकार का ये जो दांत है आपका, ये जो दांत आपका दिख रहा है ये, ठीक है, ये जो दांत है ये कहाँ फिट है? ये देखो इतना सारा गहरा, ये तो दिखने वाला ऊपर का हिस्सा दिख रहा है ना, लेकिन ये कहाँ है? ये आपका एक निश्चित प्रकार के सॉकेट में फिट है जिसके जबड़ा कहते हैं। तो जबड़ा के सॉकेट में फिट है, इसलिए इसको गर्तदंती कहते हैं। क्या नाम से जानते हैं? गर्तदंती। तीसरा है ठीक डाइफायोडोंट, इसका मतलब होता है द्विबार दंती, यानी मानव में दो अलग अलग प्रकार के होते हैं। कुछ दांत ऐसे होते हैं दूध के दांत, ठीक है, जो एक निश्चित समय के बाद क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। उसके बाद ध्यान रखिएगा, उसके बाद दोबारा दांत आता है, इसलिए मानव को द्विबार दंती, हेट्रो या डाइफोडोंट के नाम से जानते हैं। तो तीन चीजें हो गई, ठीक है, विषमदंती, गर्तदंती, द्विबार दंती, अर्थात हेट्रोडोंट, थीकोडोंट और डाइफायोडोंट। आया समझ में दांत के बारे में, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, जब हम दांत को देखते हैं तो दांत हमारे पास चार प्रकार के हैं। कितने प्रकार के हैं? फोर टाइप्स ऑफ टीथ। ध्यान रखिएगा, पहला को हम छेदक या कृतंक कहते हैं, ठीक है, इंग्लिश में कहेंगे इंसाइजर, ठीक है। दूसरा को भेदक या रदनक कहेंगे, ठीक, इंग्लिश में कहेंगे कैनाइंस, और तीसरा को कहेंगे अग्र चवर्णक यानी कि प्रीमोलर, और चौथा को कहेंगे चवर्णक यानी कि मोलर। काम समझ लीजिए, काम समझ लीजिए दो दांतों का यहां पर काम समझ लीजिए। अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, छेदक या कृतंक का मतलब होता है, इंसाइजर का मतलब होता है भोजन को कुतरना। क्या करना? कुतरना, ठीक। जिस प्रकार चूहा का सामने का दो दांत होता है ना, वो भोजन को कुतरने का काम करता है। देखो खरगोश का जो सामने का दो दांत दिखता है ना, वही उसका, ठीक है, क्या है, यही है इंसाइजर टीथ है, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, या बच्चों में भी देखिएगा, कुछ बच्चों में ये सामने वाले दो वाले दांत कुछ ज़्यादा ही डेवलप दिखाई देते हैं, ठीक है, वो कौन सा दांत है भाई? यही इंसाइजर है, ठीक है। अब इसका काम है कुतरना। दूसरे ध्यान रखिएगा, भेदक या रदनक यानी केनाइन का काम है भोजन को फाड़ना। समझिएगा, भोजन को क्या करना, फाड़ना, ठीक है। जैसे देखेंगे आप कुत्तों में, तो कुत्तों में जो साइड का दांत होते हैं, कैनाइन कुछ ज़्यादा डेवलप होता है। क्यों? क्योंकि उनको मांस खाना होता है। मांस खाना यानी कि जो आपका कहना चाहिए, कुत्तों की बात नहीं कर रहे, वो हर जानवर, ठीक, जिस जानवर में, ठीक, जो मांसाहारी होते हैं उस पर कैनाइन कुछ ज़्यादा ही डेवलप होता है, तो कैनाइन के माध्यम से भोजन को फाड़ने का काम किया जाता है। उसके बाद है अग्र चवर्णक और चवर्णक, इन दोनों का काम सिमिलर है कि भोजन को पीसना। क्या करना, भोजन को पीसना। तो इस प्रकार हमारे दांत, हमारे मुख में कितने दांत हो गए? चार दांत, यानी चार प्रकार के दांत, कुल मिला के बत्तीस दांत होते हैं। ध्यान रखिएगा, कुल मिला के बत्तीस दांत होते हैं, ठीक है।
चलिए आए समझ में? कुल मिला के बत्तीस दांत होते हैं। यहां देखिएगा, अब यहां पर मैं आपको बता दूं, मुख को ऐसे डिवाइड कर लो, ये वाला इतना, यानी मुख से आधा, यानी कि ये जो मुख है, ठीक है, इसके बाद इधर का, ठीक है। अब हम बताने वाले हैं आपको दंत सूत्र, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, मुख से जब आधा की ओर जाते हैं तो इसका दंत सूत्र क्या होता है, क्या इसका सीरीज है, तो मैं आपको बता दूं। पहला तो इस चीज को समझो, आई सी पी एम, ठीक, इस चीज को पहले आप समझिए। आई सी पी एम, आई का मतलब इंसीजर, ठीक है, आपका सी मतलब कैनाइन, पी का मतलब प्रीमोलर और एम से मोलर। अब इन्हीं चीज़ों को यहाँ पर लेके आता हूं मैं, तो ध्यान रखना आई सी पी और एम, ठीक है। नीचे भी इसी प्रकार का होता है, आई सी पी एम। हम बात कर रहे हैं दंत सूत्र की, क्या बात कर रहे हैं, दंत सूत्र की, यानी कि जो टीथ का फॉर्मूला होता है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। आ रहा समझ में ना, आराम से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, जब इसकी बात करते हैं हम तो यहां पर आप देखिएगा आई जो है वो कितना दांत है, तो टू वन टू थ्री याद रखिएगा, टोटल है टू वन, नीचे भी टू वन टू थ्री। अब देखो थोड़ा सा दिक्कत हो गया, अच्छा ये वाली लाइन है, मैं इसको मिटाता हूँ, ये डिस्टर्ब कर रहा है। टू वन टू थ्री, ठीक है। इसका मतलब क्या है, दो इंसाइजर है, एक कैनाइन है, ठीक है, दो प्रीमोलर है, तीन मोलर है, एक साइड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यही दंत सूत्र है, ठीक है। ये ऊपर का है, ध्यान रखिएगा ये ऊपर का है और ये नीचे का है, यहाँ तक का, इसी को दंत सूत्र कहते हैं। कितना हो गया भाई, तीन दो पाँच एक छः सात आठ, आठ दांत यहाँ, आठ दांत नीचे, ध्यान रखिएगा आठ आठ कितना हो गया, सोलह और सोलह इधर, सोलह सोलह बत्तीस दांत, ये हो गया, ठीक है। राजेश जी बहुत ही सरल तरीके से बता रहे हैं, चलिए सरल ही बताएंगे तब समझ में आएगा। आया समझ में यहाँ तक? तो ये हो गया दंत सूत्र, यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इस चीज को याद रखिएगा। Two one two three, two one two three, simple सा तरीका है। अब हम आइए, अब इस अपने मुख के बारे में आप समझ लीजिए। मुख में दांत होता है, दांत जो है, ठीक है, एक निश्चित प्रकार के सॉकेट में फिट होता है या कहूँ जबड़े में फिट होता है। किसमें फिट होता है? जबड़े में, ठीक है। अब दांत के अलावा ध्यान रखिएगा, ठीक है, जीभ भी होता है आपके पास, ये जीभ है, जीभ, जीभ मतलब टंग। इसी जीभ के ऊपर समझिएगा छोटे छोटे कण होते हैं, ऐसा करके छोटे छोटे, ठीक, दाने नुमा आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा और इसी का नाम है पेपिला, ठीक है, समझिएगा इसी का नाम क्या है, पेपिला, इसी को पेपिला कहते हैं। यही स्वाद कणिका है, यही स्वाद को ग्रहण करता है पेपिला। आपके जीभ में छोटे छोटे स्वादांकुर हैं, उसी को इंग्लिश में हम पेपिला कहते हैं, हिंदी में स्वादांकुर कहते हैं। क्या कहेंगे भाई? स्वादांकुर।
स्वादांकुर, ठीक है, आया समझ में। अब ध्यान रखिएगा, आपका जो मुख के अंदर की ओर जाएंगे तो एक इस प्रकार का जो, ठीक है, एक संरचना मिलेगा, उसी को हम, ठीक है, वल्वा कहते हैं या हिंदी में घाटी कहते हैं। क्या कहते हैं? घाटी, घाटी, ठीक है। जैसे मुख खोलेंगे आप, आ करेंगे तो पीछे में एक इस प्रकार का लटका हुआ चीज दिखाई देगा, उसी के हिंदी में घाटी और इंग्लिश में वल्वा कहते हैं। वो भोजन को अंदर धकेलने का काम करता है। आया समझ में? ठीक है। ऊपर में तालू होता है, नीचे में भी तालू होता है, समझिएगा इस चीज को। तो ये हो गए हमारे दांत हमारे मुख के बारे में। लिप्स होते हैं, अपर लिप्स हैं, लोअर लिप्स, ठीक, ज़्यादा उसको जानने की जरूरत नहीं है। अब आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब भोजन जो है, ठीक है, आगे की ओर बढ़ेगा, लेकिन मुख में भोजन के साथ एक और प्रश्न बार बार पूछा जाता है। यहां पर देखिएगा, ये आपका मुख है, तो मुख में ये रहा जीभ। जब आप अपने जीभ को इस प्रकार से उठाओगे, ठीक है, थोड़ा उठाओ, जैसे सीटी बजाना होता है, ठीक, कौन कौन सीटी बजाने आता है, किसको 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 सीटी बजाना आता है, चलो बताओ, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी है, किनको किनको सीटी बजाना आता है, ऐसा करके जो सीटी बजाते हैं ना अपन, ठीक है, बताओ किसको किसको सीटी बजाना आता है, ठीक है। तो सीटी बजाने के लिए क्या करना पड़ता है, अपनी जीभ को ऐसे ऊपर उठा के पीछे पलटना पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा, एक आपका, ठीक है, एक सीधा सा, ठीक है, आपको एक मांसनुमा संरचना दिखाई देगा जीभ को, जो ऊपर से नीचे तक बांधे हुए रखता है, ठीक है। तो उसी को क्या कहते हैं भाई, यानी जीभ जो है आपके मुख गुहा में जिस माध्यम से सटा होता है, देखो ये पतला सा ये, ठीक है, इसी को कहते हैं लिंगुआई फ्रेनुलम। इंग्लिश में भी यही लिखना है भाई, हिंदी में लिंगुआई, लिंगुआई फ्रेनुलम, हिंदी कुछ नहीं रहेगा ना, यही रहेगा फ्रेनुलम। आया समझ में? तो हमारा जो जीभ है, ठीक है, लिंगुआई फ्रेनुलम के माध्यम से हमारे पैलेट, पैलेट मतलब ठीक है, निचली जबड़ा में फिट रहता है, ठीक है। किसको किसको आ गया, ठीक है, युवराज, राज, रुपेश को नहीं आता है, गुलशन उनको आता है, ठीक है, अनीता, ईशान पांडे, ठीक है, दुकान में मिलने वाली सिटी, चलिए बढ़िया है, ठीक, उसके लिए इसकी जरूरत नहीं है। तो इसको क्या कहते हैं, ध्यान रखिएगा, इसी को कहते हैं लिंगुआई फ्रेनुलम। याद रखो, बोलो मेरे साथ, बोलो लिंगुआई फ्रेनुलम, बोलिए अपने मन में बोलिए लिंगुआई फ्रेनुलम, बोल लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। लिंगुआई फ्रेनुलम के बाद हम देखते हैं ये है मुख गुहा। क्या है भाई, मुख गुहा। इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, मुख गुहा। मैं एक यहाँ पर डायग्राम बनाता हुआ चलूंगा, इसी का सिंपल डायग्राम, ठीक है। तो ये रहा, ठीक है, मेरा डायग्राम यहाँ पर, ठीक, ये रहा अपना डायग्राम, ठीक है, हस्त निर्मित डायग्राम। अब ध्यान रखिएगा, ये मुख गुहा है। अगर मैं इस प्रकार से सिंपल सा डायग्राम बनाऊं तो ये मुख गुहा है, इसी को हम कहते हैं बकल कैविटी, ठीक है। क्या कहते हैं भाई, मुख गुहा। गुहा का मतलब होता है गुफा, समझिएगा, मुख गुहा, ठीक, इसी को कहते हैं बकल कैविटी, बकल कैविटी, ठीक है। जब भोजन ध्यान रखिएगा यहां से आता है तो इसी बकल कैविटी के माध्यम से अंदर की ओर जाता है, ठीक है। लेकिन आपके शरीर में एक और चीज है, यहां से जो नाक आता है इस प्रकार से, ठीक है, दोनों का कॉमन पैसेज है इस प्रकार। देखिएगा यहां से वायु जाएगा ऐसा करके, एयर, यहां से क्या जाएगा, एयर, ठीक है। यहां पर दोनों एक साथ मिल जाए, इधर से भोजन और इधर से आपका, ठीक है, वायु। तो ये जो जगह है, ठीक है, इसका हम क्या कहते हैं, फेरेंक्स कहते हैं, P H A R Y N X, ठीक है, हिंदी में कहेंगे ग्रसनी, ठीक है। ये ऐसा जगह है जो कॉमन पैसेज है, समझिएगा इसको, कॉमन पैसेज। कॉमन पैसेज का मतलब मतलब होता है, ठीक है, दोनों के लिए, वायु के लिए साथ ही साथ, ठीक है, हवा आपके भोजन के लिए, दोनों का कॉमन मार्ग है, ठीक है। हाँ हाँ, बच्चों में बच्चों का ध्यान नहीं देना है, बच्चों का ऋतु, बच्चों का दंत सूत्र नहीं पूछने वाला है, ठीक है, ह्यूमन का पूछेगा, दांत के बारे में पूछेगा, ठीक है। चलिए ये हो गया, तो इसको हो गया ग्रसनी। अब समझिएगा, ठीक है, जब आगे की ओर जाते हैं तो यहां पर ही है आपका इपी, आपका क्या कहते हैं, इसोफेगस, इसोफेगस, ये हो गया इसोफेगस। अब भोजन नीचे की ओर जाएगा, ठीक है। अब भोजन ध्यान रखना, मुख में, ठीक है, दांत है, नीचे में जीभ है, ठीक है, ऊपर में तालू है, नीचे में भी तालू, और इसी बीच में हम जीभ भोजन को क्या करते हैं, ठीक, मसल मसल के खाते हैं, यानी कि उसको हम यहाँ पर क्रश करते हैं, ठीक है। सर कमेंट पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए ना, अच्छा ज़्यादा ध्यान दे दे रहा हूँ, चलो ठीक है। उसको क्या करते हैं हम, आपका पीस पीस के खाते हैं, ठीक है। अब ये भोजन नीचे की ओर जाता है, अब हम भोजन को नीचे की ओर लेके जाते हैं, लेकिन अभी मुख में पाचन अलग से है, ध्यान रखिएगा, भोजन को नीचे की ओर लेके जाते हैं, ठीक है। तो भोजन को जाने से पहले यहाँ पर हमारे पास है कि मुख की बात है, हमारे मुख में तीन अलग अलग प्रकार के ग्रंथि पाए जाते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिएगा यहां पर समझिएगा, आपस में डिस्कशन आप लोगों का बहुत अच्छा चल रहा है ना, ठीक। सबलिंगुअल ग्लैंड, सबलिंगुअल ग्लैंड, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जो आपके जीभ के नीचे रहता है, लिंगुअल मतलब जीभ, जैसे फ्रेनुलम लिंगुअल अभी हमने बताया था ना, फ्रेनुलम लिंगुअल, ठीक है, नामक एक संरचना से हमारा जीभ नीचे से जुड़ा होता है, ठीक है। लिंगुअल का मतलब होता है जीभ, सब लिंगुअल यानी जीभ के नीचे स्थित ग्रंथि, ठीक है। हिंदी में भी आप इसी प्रकार का याद रखिएगा, ठीक है। अधोजिह्वा ग्रंथि कहते हैं इसको। लो भाई लिख लेते हैं अधोजिह्वा, अधोजिह्वा ग्रंथि, ठीक है, आया समझ में, ठीक है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा नीचे की ओर, इस प्रकार यहां पर ध्यान रखिए, इस वाले हिस्से में जब आते हैं तो सब मैंडिबुलर ग्लैंड पाए जाते हैं। सब मैंडिबुलर कहें या सब मैक्सिलरी कहें, एक ही बात है।
मैक्सिलरी, ठीक, ध्यान रखिएगा ये जबड़े की जो ये हड्डी है इसको मैक्सिला हड्डी कहते हैं, ये वाला क्या कहते हैं इसको, मैक्सिला हड्डी, ठीक। तो ध्यान रखिएगा इसी मैक्सिला हड्डी के नीचे स्थित है हमारा एक लार ग्रंथि जिसको सब मैक्सिलरी ग्लैंड भी कहते हैं या सब मैंडिबुलर ग्लैंड भी, ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक है। अब आइए, अब आइए ऊपर की ओर जाते हैं, कान के पास। कान के पास शरीर की यानी कहना चाहिए लार ग्रंथि में सबसे बड़ी ग्रंथि पाई जाती है, ठीक, वो है पैरोटिड ग्रंथि। तो पैरोटिड ग्रंथि जो है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, हिंदी में इसको कहते हैं, ठीक है, कर्ण पूर्व ग्रंथि। ध्यान रखिएगा कर्ण पूर्व ग्रंथि, ठीक है, क्योंकि ये कान के पास पाई जाती है। देखो यहाँ पर कान है आपका, इस प्रकार से ये कान है और जस्ट कान के पास पाया जाने वाला ग्रंथि कौन है, ठीक है, पैरोटिड ग्रंथि है। और ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी लार ग्रंथि है। तो ध्यान रखिएगा ये ग्रंथि सबसे बड़ी लार ग्रंथि है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि, लार ग्रंथि। आया समझ में यहां तक? अब हम समझाते हैं आपको कि यहां से देखिए जगह तो आपको पता है, ठीक है। अब यहां से क्या होता है, ये देखो अलग अलग पाइप के माध्यम से जो लार है यहां पर आता है, अलग अलग पाइप के माध्यम से, ठीक है। मैं भी आपको एग्जाम में पूछा जा सके, ठीक है। तो मैं आपको बताते हुए चलता हूं, एक एक करके यहां पर भी हम डिनोट करेंगे और यहां भी पढ़ेंगे। तो चलिए हम पढ़ते हैं सबसे बड़ी ग्लैंड को, कर्णपूर्व ग्रंथि। आराम से देखिएगा, कर्णपूर्व ग्रंथि, ठीक है। अब समझिएगा ये कान के पास होती है और ये शरीर की सबसे बड़ी लार ग्रंथि जिसको मैंने बता दिया, ठीक है। इसमें एक नलिका पाया जाता है जिसको स्टेंसन डक्ट कहते हैं, ये लिख लो यार यहाँ पर, ठीक है। ये जो नाली है यानी कि ये जो मार्ग है इसको हम स्टेंसन डक्ट कहते हैं, स्टेंसन, स्टेंसन, ठीक, डक्ट, डक्ट, ठीक। स्टेन हिंदी में भी आप इसी प्रकार से लिखेंगे, स्टेंसन, स्टेंसन, ठीक, नलिका, स्टेंसन नलिका। आया समझ में? दूसरा आ जाइए, ठीक है, इसी ग्रंथि से टाइलिन एंजाइम निकलता है। क्या निकलता है भाई? ठीक, टाइलिन एंजाइम, जब बहुत महत्वपूर्ण है ये टाइलिन एंजाइम निकलता है। इस टाइलिन का नाम एमाइलेज भी है, एमाइलेज, दोनों एक ही है, अलग अलग नहीं है, ठीक। कुछ पुस्तकों में टाइलिन मिलता है, कुछ में एमाइलेज, तो टाइलिन का ही एक और नाम एमाइलेज है, जान लीजिए आप, ठीक है। टाइलिन का एक और नाम, दूसरा नाम क्या है? एमाइलेज है। तो ध्यान रखिएगा इसी स्टेंसन डक्ट के माध्यम से मुख में टाइलिन और एमाइलेज नामक, ठीक है, पाचक रस आपके मुख से मिलेगा। दूसरा आ जाइएगा, कभी-कभी क्या होता है मैं बता रहा हूं, कुछ इन्फेक्शन की वजह से, ठीक है, कुछ इन्फेक्शन की वजह से ये ग्रंथि जो सूज जाती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, और उसको कहते हैं मम्स, हिंदी में कहेंगे गलसुआ। तो ध्यान रखिएगा कभी-कभी ये ग्रंथि जो है ठीक सूज के सूज जाती है, क्या हो जाती है? सूज जाती है, स्वेलिंग आ जाता है, ध्यान रखिएगा स्वेल आ जाता है, स्वेलिंग, और इसी को हम मम्प्स कहते हैं। मम्प्स, मम्प्स यानी कि क्या कहेंगे हम इसको हिंदी में? गलसुआ कहेंगे, गलसुआ। अब आपको यह बता दूं कि गलसुआ बीमारी जो है, ठीक है, हम अभी तो मैंने नहीं देखा है, ठीक है, अपने बचपन में हम अक्सर देखा करते थे कि ये वाला हिस्सा फूल जाता था। हम क्या करते थे, जब डॉक्टर के पास जाते थे, सरकारी डिस्पेंसरी की बात कर रहे हैं, ठीक है, कोलफील्ड में, एनसीएल में, तो वहां पर हमको क्या मिलता था, एक पट्टी यहां लगा देते थे, ठीक है, ध्यान रखिए, चौड़ी सी पट्टी जिसमें छिद्र रहता था। किसको किसको ये हुआ है बताइए, बहुत कॉमन बीमारी है, बचपन में हुआ है, ठीक है, अभी वाले में नहीं हो पाएगा, ठीक है, अभी क्योंकि अलग प्रकार का पोषण खान पान है, उस समय जो है इस प्रकार का बीमारी अक्सर दिखा जा सकता था। तो किनको किनको हुआ है, हम स्कूल में जाते थे, ठीक, साल भर में दो चार लोगों को देख ही लेते थे अपने क्लास में, ठीक है। चलिए अब ध्यान रखिएगा, हाँ गलफुआ भी बोलते हैं, बिल्कुल। चलिए तो ये हो गया गलसुआ। अब आ जाइए अधोजंभ, ध्यान रखना, ठीक, सब मैक्सिलरी, देखो इसका हिंदी नाम है अधोजंभ, ठीक, अधोजंभ, ठीक, बोलते हैं जामा जामा पिरागे, ठीक, खात खात, तो जामा मतलब यही वाला, ठीक, ध्यान रखिए अधोजंभ, ठीक, समझ में आ रहा है ना, जामा पिरागे नहीं कहते हैं, जिसको जा चिबा के खाते हैं तो बहुत मेहनत लगता है, तो वही बोलते हैं, तो जंभ वही अधोजंभ मतलब जंभ के नीचे, ठीक है, प्रीति को हुआ है, मुझे भी, है ना। चलिए अब देखिएगा अधोजंभ हम पढ़ लेते हैं, सब मैक्सिलरी ग्लैंड पढ़ लेते हैं। सब मैक्सिलरी ग्लैंड जो है मैक्सिलरी हड्डी के नीचे पाया जाता है, अर्थात निचला जबड़ा में स्थित होता है। और यहाँ जो नलिका पाई जाती है इसको वार्टन की नलिका कहते हैं, यानी कि ये जो डक्ट है इसको वार्टन डक्ट कहेंगे, वार्टन, समझिएगा आराम से समझिएगा, ठीक, वार्टन डक्ट, ठीक है, वार्टन डक्ट। ध्यान रखिएगा इस सारी चीज़ों को आप अगर बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बना रहे हैं तो पीडीएफ से इसको आप अपने कॉपी में बना लेना भाई, ठीक है, क्योंकि चीज़ें जो है उड़ जाती हैं दिमाग से, ठीक है, इस चीज़ को आपको सुधार के रखना है। तो वार्टन नलिका पाई जाती है, ध्यान रखना, नलिका इंग्लिश में कहेंगे वार्टन डक्ट। कहाँ से भाई? सब मैंडिबल या सब मैक्सिलरी से। अब आ जाते हैं हम, ठीक, अधोजीवा, ये अधोजीवा सब लिंगुअल पे, तो सब लिंगुअल जो है ये जीभ के नीचे स्थित होती है, ठीक है, और ये शरीर की सबसे छोटी लार ग्रंथि है, और यहाँ पर रिविनस डक्ट पाया जाता है। चलो भाई, यहाँ पर ये जो डक्ट पाया जा रहा है कौन सा है? रिविनस, रिविनस डक्ट पाया जाता है ये। अब ध्यान रखिएगा ये अपने इस डक्ट के माध्यम से अपने सिक्रेशन को, अपने पदार्थ को मुख में गिराता है। तो इस प्रकार ध्यान रखिएगा ये हो गया हमारा लार ग्रंथि। तीन लार ग्रंथि, पेरोटिड, सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबल, और तीसरा है सब लिंगुअल। हिंदी में कहें अधोजिह्वा, अधोजंभ और कर्णपूर्व, ठीक है, आया समझ में? ठीक, रिपीट करवा रहा हूं, आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा ये जो पैरोटिड है, इस पैरोटिड से जो नलिका निकलती है उसको हम कहते हैं स्टेंसन की नलिका, ठीक है, स्टेंसन नलिका। और इसी से टाइलिन या आपका एमाइलेज नामक पाचक रस निकलता है। कभी कभी ये जो है पैरोटिड ग्रंथि फूल जाता है और फूलने के कारण एक बीमारी बनाता है, एक बीमारी पता चलता है, वो है हमारा गलसुआ मम्स, ठीक, स्वेलिंग हो जाता है ये एक साइड, कभी कभी इस साइड भी होता है, कभी कभी दोनों साइड होता है, दोनों तरफ टेप चिपका देते हैं, बड़ा सा चाखून आकार का, जिसमें छोटा छोटा छिद्र होता है, ठीक है। अब हम अब आ जाइए सब मैंडिबल में, सब मैक्सिलरी में।
इसका जो नलिका है उसको वाटन की नलिका कहते हैं। ये अपना सिक्रेशन भी इसी माध्यम से डालता है, ठीक है, ठीक है। अब आ जाइए तीसरा सबलिंगुअल। सबलिंगुअल का मतलब अधोजीवा, जो जीभ के नीचे स्थित होती है। इसका जो डक्ट है उसको रिविनस डक्ट कहते हैं। और यह जो है ध्यान रखिएगा, हमारे लार ग्रंथि में सबसे छोटी लार ग्रंथि है, सबसे छोटी, ध्यान रखिएगा, सबसे छोटी, स्मॉलेस्ट, सबसे छोटी लार ग्रंथि है, ठीक है। तो इतना तक मैं आपको लार ग्रंथि समझ में आ गया, ठीक है, क्लियर है, यहां तक क्लियर है तो ओके करिए। फिर आगे बढ़ते हैं अपन, आगे बढ़ते हैं हम। चलिए अब आ जाते हैं लार ग्रंथि के बाद। देखिए लार, मुख की लार ग्रंथि हो गई, अब हमारा मुख वाला चीज समाप्त, ठीक है। अब हम जो है, हम यहां पर क्या बोलते हैं भाई, बेलाडोर बोलते हैं उसको। चलिए अब ध्यान रखिए यहाँ पर, अब हम पढ़ लेते हैं लार ग्रंथि के अलावा जितने भी पाचक ग्रंथि उनके बारे में, ठीक है। अब एक एक करके मुख में ही पढ़ेंगे, ध्यान रखिए मुख में केवल इस लार ग्रंथि का काम क्या है, पाचन करते हुए हम आगे बढ़ते हैं, भोजन का मार्ग को भी हम समझते चलेंगे, ठीक है। अब देखिएगा हमारे पास जो पाचक ग्रंथियां होती है, ध्यान रखिएगा डाइजेस्टिव ग्लैंड, वो तीन प्रकार के हैं। पहला, ठीक, डाइजेस्टिव ग्लैंड कितने प्रकार के हैं? तीन प्रकार के। पहला को हम कहते हैं लार ग्रंथि, सैलाइवा ग्लैंड, सैलाइवा ग्लैंड, ठीक है। दूसरे को हम यकृत ग्रंथि कहते हैं, यानी लीवर ग्लैंड कहेंगे, ठीक है। और तीसरा कहेंगे अग्नाशय, अग्नाशय मतलब पेनक्रियाज, पेनक्रियाज। अब समझिएगा हमारे शरीर की सबसे लंबी ग्रंथि, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? चलिए तुरंत बताइए हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? Which of the gland is the biggest gland in our body? ठीक है, जल्दी से बताइए बिना विलंब के। तो सबसे बड़ी ग्रंथि है हमारी लीवर ग्रंथि, ध्यान रखिएगा ये सबसे बड़ी ग्रंथि है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, सबसे बड़ी ग्रंथि, आया समझ में? ठीक है, तो सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी ग्रंथि है? लीवर, ठीक है। अब एक एक करके हम समझते हैं, ठीक। अब हम देख लेते हैं लार, मुख में पाचन। अब देखिएगा भोजन, मैं यहां पर छोटा सा डायग्राम बना रहा हूं, देखिएगा यहां से, ये रहा मुख, ये रहा हमारा आहार नाल, ठीक है, ये रहा हमारा पेट, छोटा सा डायग्राम है, ठीक। आप भी बनाइए, मैं बताया ना कॉपी लेके रखना भाई, आप कॉपी लेके आ जाओ, ठीक, क्योंकि जब पाचन में अलग अलग चीजें आप आएंगी तो दिक्कत हो जाएगा। कॉपी लेके बैठिए, मुख में पाचन, अब हेडिंग दे दीजिए आप यहां पर, समझिए, ठीक है, मुख में पाचन, ठीक है। आगे का हम थोड़ा सा जायजा ले लेते हैं। ग्लैंड्स, यानी कि हम जो है सभी ग्लैंड्स के बारे में पढ़ ले रहे हैं, जितने तीन ग्लैंड है ना, ठीक है, वो क्या क्या काम करते हैं, किस प्रकार से पाचन करते हैं, उसको पढ़ ले रहे हैं। अब ध्यान रखिएगा मुख में पाचन, यानी कि हम यहाँ पढ़ रहे हैं लार ग्रंथि, मुख की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा, ठीक है, लार ग्रंथि मुख में होती है। जब भोजन जाता है तो भोजन जो है मुख में, ठीक है, सबसे पहला हमारा दांत क्या करता है, उसको पीसता है, क्रश करता है, एकदम क्रेशर टाइप का, मिक्सी टाइप का। उसके बाद उसमें बहुत सारा लार मिल जाता है और लार का पीएच मान होता है सिक्स पॉइंट याद कर लो, याद आ गया मुझको, मैं भी इसको स्टडी करके नहीं आया था लेकिन याद आ गया, ठीक है। लार का पीएच मान होता है 6.8, लो भाई 6.8 पीएच होता है, ठीक है। यानी मुख में जब भोजन आता है तो जब लार मिलता है तो उसका पीएच मान कितना हो जाता है, 6.8 हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, जब भोजन लार के साथ सन जाता है, ठीक, मिक्स हो जाता है, तो उसी को हम बोलस कहते हैं, ठीक। एक और चीज है, क्या कहते हैं भाई, बोलस। भोजन के उस रूप को ध्यान रखिएगा, ये रहा भोजन, ये रहा हमारा फूड, है ना। अब जब फूड जो है लार से मिल जाता है, लार से मिल जाता है तो इसको क्या कहते हैं, बोलस कहते हैं, बोलस, ठीक है। हिंदी में, इंग्लिश ही है, बोलस है ये, ध्यान रखिएगा, बोलस। हिंदी में कहेंगे इसको नीवल, ठीक, दो निवाला नहीं बोलते हम लोग, एक निवाला, हाँ तो निवाला, तो उसको क्या, किस नाम से जानेंगे, बोलस के नाम से। आया समझ में। अब मुख से, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मुख से, ठीक है, प्रमुख रूप से लार निकलता है, उस लार में, ठीक, दो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, मुख में लार में जो दो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं। पहला एंजाइम है टाइलिन, उसका एक और नाम है घर का मुंह बोला नाम, जिसका नाम है एमाइलेज, ठीक है, समझिएगा। लार भी कहते हैं और एमा-, टाइलिन भी कहते हैं, लार बोलता हूं मैं, टाइलिन भी कहते हैं उसको हम, और साथ ही साथ उसको हम एमाइलेज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो दोनों एक ही है, समझिएगा इस चीज को। दूसरा हार्मोन्स पाया, दूसरा पाचक पाया जाता है, हार्मोन्स नहीं, ठीक, लाइसोजाइम। ध्यान रखिए क्या पाया जाता है, लाइसोजाइम। अर्थात हमारे मुख में दो विशेष प्रकार के, ठीक है, लार पाए जाते हैं, ठीक, पाचक रस पाए जाते हैं। एक का नाम हो गया टाइलिन, जिसको हम एमाइलेज के भी नाम से जानते हैं, और दूसरा हो गया लाइसोजाइम, ठीक है। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। जो लाइल आपका टाइलिन है या जो एमाइलेज है, ये काम करता है मुख में पाचन का। तो अब यहां पर समझिएगा, मुख में किस चीज का पाचन होता है, तो मुख में केवल कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। कार्बोहाइड्रेट का ही एक रूप है, ध्यान रखिएगा, स्टार्च, ठीक है। स्टार्च कुछ और नहीं है, मांड जिसको कहते हैं हिंदी में, स्टार्च कुछ और नहीं है, वो कार्बोहाइड्रेट ही है। तो अब हम देख लेते हैं, ठीक है, कि क्या क्या काम करता है। तो भोजन में उपस्थित लगभग 30% मांड या स्टार्च का पाचन मुख में ही हो जाता है। 30% जो है, ध्यान रखिएगा, कार्बोहाइड्रेट या ये कहूं कि स्टार्च का पाचन जो है मुख में ही हो जाता है, ठीक है। ये रहा स्टार्च, ध्यान रखिएगा, स्टार्च जब टाइलिन के साथ मिला या इसी को हम एमाइलेज कहते हैं, तो इसके साथ मिलने पे ये डाइसेकेराइड माल्टोज में बदल जाता है। अब आपका दिमाग खराब, ठीक है। अब सर ये स्टार्च, ठीक है, स्टार्च जो है डाइसेकेराइड में बदल जा रहा है माल्टोज में, ये है क्या, ये कौन सा प्राणी है, कौन सा दुनिया का है? तो ध्यान रखिए स्टार्च होता क्या है, समझना है यहां पर दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
कुछ लोग जो है अलग आलाप में हैं, थोड़ा ध्यान रखो यार, ठीक, कि क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे हो तो आपको नहीं पता है छत्तीसगढ़ की क्लास पूरा हो गया क्या सर, नहीं हुआ है वो, अब ठीक है फिर से रिवाइज होगा, कंटिन्यू एक नहीं चलेगा ना कोई भी चीज़ें, थोड़ा सा ब्रेक देना जरूरी है। अब ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ठीक है, अब मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान रखिए, ये जो स्टार्च है ये पॉलीसेकेराइड होता है। क्या होता है? पॉलीसेकेराइड। आराम से समझिएगा, सेकेराइड, पॉलीसेकेराइड का मतलब होता है इसमें शर्करा, ये ग्लूकोज, ठीक है, ये शर्करा की बात कर रहा हूं ना, ग्लूकोज, माल्टोज, ध्यान रखिएगा, शर्करा यानी ग्लूकोज, ग्लूकोज का बहुत लंबा सीरीज होता है इस प्रकार से, ठीक, ग्लूकोज का, इसी को कहते हैं हम, आपका स्टार्च को हम पॉलीसेकेराइड कहते हैं। स्टार्च क्या है, कार्बोहाइड्रेट क्या है? स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड है। पॉली मतलब बहुत, मेनी, सेकेराइड का मतलब होता है शर्करा। तो देखो ग्लूकोज का एक अणु जो है दूसरे अणु, तीसरे अणु, चार, ऐसा करके बहुत लंबी श्रृंखला से जुड़ा हुआ होता है, ठीक, बहुत लंबी सीरीज होती है, उसी को हम स्टार्च कहते हैं, उसी को हम पॉलीसेकेराइड भी कहते हैं। रासायनिक रूप से इसको हम पॉलीसेकेराइड कहते हैं। आया समझ में? जब हमारा इतना लंबा सीरीज ना, ठीक, इसमें हम नहीं बता सकते कि दस है कि पंद्रह है कि पचास है, ठीक है, यानी ग्लूकोज का बहुत लंबा एक सीरीज होता है, ठीक है, उसी को हम स्टार्च कहेंगे, उसी को पॉलीसेकेराइड कहेंगे। टायलिन इसको तोड़ देता है, दो दो हिस्सों में काट देता है। टायलिन वो चाकू है, ठीक है, वह धार है, धारदार चाकू है जो इस ग्लूकोज के सीरीज को दो अलग ही अलग अलग हिस्सों में काट देता है। जैसे कि ध्यान रखना, ये आया चाकू लेके यहां से काट दिया, ये यहां से काट दिया, अर्थात ये डाइसेकेराइड बना दे रहा है। पॉली, पॉली मतलब बहु, यानी बहु मतलब बहुत, इस मेनी को ये दो दो में तोड़ दे रहा है, यानी कि अब ग्लूकोज का एक ऐसा करके टूटेगा, ध्यान रखना, ऐसा करके दो दो हो जाता है, टूट जाता है, बाकी इस प्रकार से टूट जाता है जो है, ठीक है, ये दो हो गया, ये दो, ऐसा करके दो दो में तोड़ देता है टाइलिन। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, इसी को डाइसेकेराइड कहते हैं। डाइसेकेराइड मतलब दो शक्कर, दो शक्कर मतलब दो ग्लूकोज का अणु। आया समझ में दोस्तों? ठीक है, अब इसी को हम रासायनिक रूप से, ठीक है, एक और नाम से जानते हैं जिसको माल्टोज कहते हैं। ये दो शक्कर का अणु को माल्टोज के नाम से भी हम जानते हैं, और सिंगल शक्कर हो जाएगा तो वो ग्लूकोज होगा, यानी पॉलीसेकेराइड से, ठीक, डाइसेकेराइड बन रहा है। डाइसेकेराइड मतलब दो शक्कर, और दो शक्कर से जब आगे जाके इसका पाचन होगा तो एक शक्कर हो जाएगा, ये भी दो भी टूट जाएगा, तो एक अणु एक ग्लूकोज है यार, एक अणु एक सिंगल ग्लूकोज है, यानी अंतिम रूप से ये ग्लूकोज में बदल जाएगा। आया समझ में यहां तक? अब आ जाइए, इसमें एक और चीज पाया जा रहा है, लाइसोजाइम। लाइसोजाइम मुख में वो गार्ड है, ठीक, वो सिक्योरिटी गार्ड है जो बाहरी व्यक्तियों को आने नहीं देता। बाहरी व्यक्ति मतलब बैक्टीरिया वायरस को, ठीक है। बहुत सारे भीड़ में जैसे हम खाना खा रहे हैं तो बहुत सारे उसके बीच में घुस के आना प्रयास करते हैं, ये उनको डंडा मार के निकाल देता है। अर्थात लाइसोजाइम जो है ये जीवाणुओं को नष्ट करने का काम करता है। तो बैक्टीरिया हमारे मुख में, ध्यान रखिएगा, कभी कभी हमारे, देखिए कभी कभी क्या, अक्सर ये होता है कि हम कितना भी हाइजेनिक खाना खाएं, कितना भी सुरक्षित खाना खाएं, उसमें बैक्टीरिया जो है किसी न किसी रूप में मिल जाता है। ऐसे खा रहे हैं, वायुमंडल से ही बैक्टीरिया मिल गया वहां पर, ठीक है। तो इस लाइसोजाइम का काम है इस जीवाणु को नष्ट करना, बैक्टीरिया को समाप्त करना, सिंपल सा। तो मुख में लार निकलता है, दो हो गया, एक हो गया टाइलिन, दूसरा हो गया लाइसोजाइम। जो टाइलिन है वो स्टार्च को, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ देता है, पॉलीसेकेराइड को डाइसेकेराइड, जिसको हम माल्टोज के नाम से भी जानते हैं। वहां एक और चीज पाया जाता है लाइसोजाइम, ठीक है, वो मुख में भोजन में आए हुए कोई भी बैक्टीरिया, साथ ही साथ कोई भी अवांछनीय पदार्थ जो हमारे शरीर के लिए ठीक नहीं है, उस चीज को नष्ट कर देता है। ये हो गया लार में। यहां तक क्लियर है तो कमेंट करके बताओ यस सर, ठीक है, यहां तक क्लियर है, ठीक है। चलिए बताइए, यहां तक क्लियर है तो आप बताइए। योगिता ओके सर, आया समझ में यहां तक? ठीक है, आज हम टाइम तक पढ़ाएंगे भाई, ठीक, हम आगे नहीं भागेंगे ज़्यादा स्पीड में, ठीक। अब आ जाइए लीवर के बारे में, आराम से देखिएगा, कंटेंट काफ़ी रहता है, आपको पास पेशेंस होना चाहिए, ठीक है। अब आ जाइए लीवर के बारे में। देखो ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। ये कहाँ पर है? ये हमारे राइट हैंड साइड में, जब हम अपने रिब्स, रीढ़ के हड्डी के नीचे आएंगे यहाँ पर ना, राइट हैंड साइड, इस तरफ नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है, लेफ्ट साइड नहीं है, राइट साइड में है, ठीक है। तो राइट साइड में हमारा लीवर स्थित होता है, ठीक है। इसी को यकृत कहते हैं, इसी को गुर्दा भी कहते हैं, गुर्दा नहीं कहते क्या, यकृत कहते हैं, गुर्दा छोड़ दो, किडनी को शायद बोलते हैं, हिंदी में ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, सिनोनिमस वर्ड में दिक्कत हो जाएगा। ये रहा हमारा लीवर, ठीक है। तो चलो लीवर को बनाओ। देखो भाई आराम से देखिएगा, आपका काम है, ठीक है, पांचों ज्ञानेंद्रियों को खोल के देखना इस चीज को। ये रहा लीवर, ठीक है, यहां तक मामला क्लियर है। हम पढ़ने वाले हैं लीवर, ठीक है। ये जो लीवर है ये दो लोब में होता है, दो अलग-अलग हिस्से होते हैं, इसके दो कंपार्टमेंट होते हैं, ठीक है। ये देखो यहां से मैं एक कंपार्टमेंट काट दे रहा हूं, ठीक है, यहां से मैं अलग कलर से काट रहा हूं ताकि आपको स्पष्ट रूप से पता चल जाए किस कलर से काटूं, ठीक है, ब्लू कलर से। ये देखो ये यहां से अलग कंपार्टमेंट है, एक तरफ ये है, देखो लेफ्ट लोब है ये, और ये आपका राइट लोब है, यानी कि ये आपका लेफ्ट लोब हो गया, यानी बायां हिस्सा लीवर का, और इधर का जो है वो दायां हिस्सा। इस तरफ से रखिएगा ना, यहाँ नहीं, नीचे यहाँ, ये बायां हिस्सा, ये दायां हिस्सा, ये लोब है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये बायां और दायां, तो ध्यान रखिएगा, तो दो अलग अलग हिस्से में पाया जाता है हमारा कौन, हमारा लीवर, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, लीवर का मतलब यकृत है, ठीक है। अब इस यकृत के दो अलग-अलग हिस्से हो गए, एक बायां हिस्सा हो गया, ये बायां हिस्सा हो गया बायां, ठीक है, एक हो गया दायां हिस्सा, ठीक, दायां।
ठीक है, अब समझिएगा आराम से। आपसे ये पूछेगा कि इसमें एक विशेष प्रकार की कोशिका पाई जाती है लिवर में, जिस कोशिका का उस कोशिका का नाम है। तो आपको बता दूं, लीवर में कोशिका पाई जाती है कुफर कोशिका। ठीक है, नाम सुना होगा आपने, कुफर, कुफर, कुफर कोशिका, कुफर कोशिका। इस चीज को आप लोग लिखते चलिए, कुफर कोशिका। तो कुफर कोशिका जो है, ठीक है, कहाँ पाया जाता है भाई? लीवर में पाया जाता है। ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में भी आप इस चीज को यही नाम लिख सकते हैं, कुफर सेल। ध्यान रखिएगा, कुफर सेल, कुफर सेल। तो कुफर कोशिका कहाँ पाया जाता है? तो लीवर में पाया जाता है। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा, अब हम जब आते हैं यहाँ पर, इसमें इसका एक बाहर में ध्यान रखिएगा झिल्ली पाया जाता है। देखो, हमारे शरीर का जो भी महत्वपूर्ण अंग है वो एक विशेष प्रकार की झिल्ली में घिरा है। जैसे हमारा मस्तिष्क मेनिनजाइटिस झिल्ली में घिरा है, हमारा हृदय, हमारा हार्ट वो होता है हमारा पेरिकार्डियम झिल्ली में। क्या? पेरिकार्डियम। उसी प्रकार का हमारा जो लीवर होता है एक विशेष प्रकार की झिल्ली से घिरा होता है और उस झिल्ली का नाम है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्या? ग्लिसन्स कैप्सूल। ध्यान रखिए, ग्लिसन कैप्सूल। ठीक, क्या नाम है भाई उसका? ग्लिसन्स कैप्सूल। तो ये पूरा ऐसे करके घिरा है, घिरा हुआ है, ठीक, इसका नाम है ग्लिसन्स कैप्सूल। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, हिंदी में भी, ठीक है, आप यही बोलिएगा ग्लिसन्स कैप्सूल। जिस प्रकार कैप्सूल क्या जो दवाई हम खाते हैं वो दवाई को घेर के रखा रहता है चारों ओर से, इसलिए इसको कैप्सूल नाम दिया गया है, ग्लिसन्स कैप्सूल से घिरा हुआ होता है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पर हमारा जो लीवर है वो एक विशेष प्रकार का पदार्थ का निर्माण करता है जिसको कहते हैं पित्त। क्या कहते हैं? पित्त। बोलते हैं ना वायु, पित्त और कफ, तीन चीजें होती है। तो ध्यान रखना, ये हो गया पित्त, और इसी पित्त को हम किस नाम से जानते हैं? बाइल के नाम से जानते हैं, बाइल। तो बाइल का निर्माण कहाँ होता है? निर्माण मतलब फॉर्मेशन कहाँ होता है? तो उसका फॉर्मेशन होता है लीवर में। अब ये लीवर के दो पाली हो गए, दो लोब हो गए, ठीक, ध्यान रखना। एक देखो ये वाला एक डक्ट इधर से आता है, एक डक्ट इधर से आता है, दो पाइप आएंगे और एक निश्चित जगह में आके ये इस चीज़ को स्टोर कर देता है, और इसी का नाम है गॉल ब्लाडर। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसी का नाम है हिंदी में पित्ताशय। ये क्या है भाई? पित्ताशय, पित्ताशय। ठीक है, तो ये हो गया पित्ताशय। आया समझ में? ठीक, गॉल ब्लाडर यानी पित्ताशय, यानी पित्त जो है यहीं पर आके स्टोर होता है। ठीक है, अब इसके बाद जब कभी भी पित्त की जरूरत होती है तब वो आगे जाके आगे की ओर बढ़ता है। तो यहाँ तक मुझको समझ में आ रहा है कि ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको लीवर में समझ में आ गई होंगी। अब आ जाते हैं हम इसके कंटेंट के बारे में। अब यहाँ आप देखिए ध्यान से कि यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यानी बिगेस्ट ग्लैंड है। ये क्या है भाई? ये biggest, biggest gland, biggest gland of our body. यकृत कोशिकाओं को ध्यान रखिए, यकृत कोशिकाओं से पित्त का स्राव होता है जो कि पित्ताशय में रहता है। तो ये एक फैक्ट है जो मैं आपको बता दिया हूं। लीवर में विटामिन ए का भी संश्लेषण होता है, synthesis of vitamin A, सिंथेसिस ऑफ क्या, विटामिन ए, ठीक, ये क्या है, ए, ध्यान रखिए विटामिन ए, उल्टा लिख दिया हूं, कोई दिक्कत नहीं। यकृत का एक और प्रमुख काम होता है, यकृत जो है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में संचित करती है। आराम से देखो भाई, ग्लाइकोजन ग्लूकोज को, अब समझो भाई ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में, ठीक है, देखो जब कभी भी हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो हमको पता है जैसे हमारे जेब में पैसा ज़्यादा हो जाता है हम कहाँ जमा करते हैं, बैंक में, ठीक है। उसी प्रकार, ठीक है, कोई भी चीज़ हमारे पास एक्सेस में हो जाता है तो उसको हम स्टोर में जमा करते हैं, ठीक है, घर में भी स्टोर होता है, स्टोर रूम होता है। उसी प्रकार हमारे शरीर में अगर ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है तो लीवर क्या करता है, उसको थोड़ा सा कन्वर्ट करके दूसरे रूप में सुखा देता है। देखना गाँव में क्या होता है, कुछ लोग टमाटर को काट के सुखा देते हैं, कुछ लोग बैंगन को काट के सुखा लेते हैं, ठीक है, मछली को सुखाते हैं जिसको सुस्की कहते हैं। समझ में आ रहा है कि मछली का मजा उस समय भी हम ले सकते हैं जब मछली नहीं मिल सकती है, तो सुस्की, तो वही चीज़ यहाँ पर भी है, ठीक है। यानी ये क्या कर रहा है, अपने फूड को स्टोर करके रख रहा है एक दूसरे तरीके से। कब, जब कभी भी जरूरत हुआ उस सुस्की के लिए तुरंत आपका, ठीक, चटनी तैयार। अब ध्यान रखिएगा ये अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में कन्वर्ट करके रखता है। ध्यान रखिएगा जब कभी भी हमारे शरीर को ग्लूकोज की जरूरत होती है तो ये पुनः ग्लाइकोजन को ग्लूकोज के रूप में बदल देता है। आया समझ में? पित्त में एंजाइम नहीं होते हैं, ध्यान रखना, ये किसी भी चीज का पाचन नहीं करता है, बस पाचन में सहयोग करता है। और खासकर ध्यान रखना पित्त जो है वसा का पाचन करता है। सुन लो, पित्त जो है वसा का पाचन करता है, वसा का इमल्सिफिकेशन करता है, ठीक है। इसीलिए जब कभी भी किसी व्यक्ति का अगर मान लो कि लीवर ठीक नहीं है, लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो हम ये कहते हैं कि ये इसका मतलब जो वसा ठीक से पाचन नहीं हो रहा है। या मैं ये कहूँ कि जब किसी भी व्यक्ति का पाचन थोड़ा प्रभावित होता है तब हम ये कहते हैं कि लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, फिर भी इसमें पित्त लवण पाए जाते हैं, इसमें भोजन और विशेषतः वसाओं का पाचन के लिए अत्यावश्यक होता है, ठीक है। अब पित्त जो है भोजन को सड़ने से रोकता है, एक बहुत महत्वपूर्ण काम है। पित्त जो है भोजन को सड़ने से रोकता है लंबे समय तक। ध्यान रखना, अक्सर हमारे छत्तीसगढ़ में एक बड़ी समस्या है, ठीक है। अब उस समस्या को थोड़ा सा देखता हूँ, ठीक है, तापमान थोड़ा सा बढ़ गया है यहाँ पर, ठीक, थोड़ा सा कम कर लेते हैं, ठीक, तापमान मतलब समझ रहे हो, आइए, ठीक, लंबे समय तक अल्कोहल यानी शराब पीने से, चलो भाई अगर मैं आपसे ये पूछूं कौन कौन शराब पीता है तो यहां पर तो सब बता दोगे, ठीक, क्यों यहां पर बताओगे, चलो एक वोटिंग हो गया, शराब, ठीक है, शराबबंदी। देखो शराब जो है, ठीक है, बहुत बेकार चीज़ है। आपको पता होगा कि एक समय में छत्तीसगढ़ में कैंसर हॉस्पिटल नहीं हुआ करते थे। जब छत्तीसगढ़ नहीं बना था तो उस समय जबलपुर में, ठीक है, कैंसर हॉस्पिटल हुआ करता था।
यानी अगर किसी भी व्यक्ति को गलती से अगर कैंसर हो गया तो उसको जबलपुर जाना पड़ता था। अब देखो रायपुर में, बिलासपुर में, अंबिकापुर में भी प्रस्तावित, उसके अलावा बहुत सारे और खुलते जा रहे हैं। ये क्यों खुल रहे हैं? इसलिए खुल रहे हैं कि वहाँ पर लोकल पेशेंट बहुत भर रहे हैं, ठीक है। मेन हॉस्पिटल पे इसका लोड बढ़ता हुआ जा रहा है, यानी कि शराब हो गया और गुटखा, खासकर गुटखा ध्यान रखिएगा, गुटखा जो है बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, ज़बरदस्त मतलब कैंसर जनित ज़बरदस्त चीज़ है, ध्यान रखिएगा। उस ज़बरदस्त मजा के वजह से, ठीक है, बहुत लोगों को माउथ कैंसर होता है और मैं खुद बहुत लोगों को जान रहा हूँ, ठीक, जो इस मजा के वजह से सजा काट रहे हैं। समझ में आ रहा है? ठीक, मरे तो नहीं है, बच गए हैं सही समय में पता चलने से, लेकिन हो गया। चलिए अब ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अगर पी देखो, जान लो अगर इस प्रकार का है तो थोड़ा सा सचेत हो जाओ, ठीक है। शराब के सेवन से हेपेटाइटिस बी, या मतलब ये कह रहा हूँ लंबे समय तक शराब के सेवन से हेपेटाइटिस बी नहीं होता है, लंबे समय तक शराब पीने से या हेपेटाइटिस बी से ग्रसित होने से या हेपेटाइटिस सी से संक्रमित होने से या कभी-कभी विषाक्त धातु के संक्रमण होने की वजह से यकृत को एक विशेष प्रकार की बीमारी हो जाती है जिसको हम सिरोसिस कहते हैं, ध्यान रखना। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि सिरोसिस जो है कि किस अंग को प्रभावित करती है, तो आप क्या लिखेंगे भाई, आंसर क्या लगाओगे? सिरोसिस जो होता है वो यकृत को प्रभावित करता है, लीवर को डैमेज कर देता है, ठीक है। चलिए चलिए अब आइए आगे, अब हम देख लेते हैं यकृत के कार्य। ये बहुत इंपॉर्टेंट कार्य है, समझिएगा इस चीज को। यकृत क्या करता है? हिपेरिन का स्रावण करता है, सिक्रेशन ऑफ हिपेरिन। दूसरा ये एंजाइम का भी कुछ स्रावण करता है, साथ ही साथ ये बाइल जूस और यूरिया का संश्लेषण करता है। अब देखो दो आपको अलग अलग चीज यहां पर पता चल गया। यहां पर आपको यह पता चला कि ये हिपेरिन निकालता है, दूसरा आपको यह पता चला कि यहां से यूरिया का संश्लेषण होता है। आपको मैं बता दूं कि यकृत ही, ठीक है, हाँ शैलेंद्र जी ठीक है, मद्य निषेध करते हैं हम, बिल्कुल सही है, अच्छी चीज़ है, ठीक है। वेदिका मजाक कर रही थी। चलिए बाइल जूस तो चलो समझ में आ गया। लीवर जो है ये यकृत यदि यूरिया का निर्माण करता है, यानी हमारे शरीर में जो नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उसी को ये यूरिया के रूप में कन्वर्ट कर देता है। तो ध्यान रखिएगा यूरिया का निर्माण कहाँ होता है, तो वो लीवर में होता है। और दूसरा हो गया हिपेरिन का सिक्रेशन करता है। हिपेरिन एक ऐसा पदार्थ है जो हमारे ब्लड को शरीर के अंदर क्लॉट होने नहीं देता, समझिएगा आराम से। ब्लड जो है शरीर में बह रहा है, ठीक, बहुत बहुत साढ़े कितना, ठीक, जितना भी है शरीर में, ध्यान रखना, ध्यान नहीं आ रहा, तो वो ब्लड जो है, ठीक, शरीर में कहीं मध्य जम जाए, उसका काम कौन करता है, हिपेरिन, ठीक है। ये एंटीकोगुलेंट है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये क्या है, एंटीकोगुलेंट है।
ठीक, यानी इसको क्या कहते हैं, क्या निस्कंदन कहते हैं, मुझको हिंदी में ध्यान नहीं आ रहा है, ठीक, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं एंटीकोगुलेंट, ठीक है, यानी कि ये ब्लड को जमने नहीं देता है। अगर शरीर के अंदर ब्लड जम गया तो समस्या हो जाएगी। तो ये हो गया लीवर का काम, ठीक है। अब आइए लीवर के बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब देख लेते हैं हमारा महत्वपूर्ण पाचक ग्रंथि जो कि है अग्नाशय। अग्नाशय का मतलब हो गया भाई, ठीक, पेनक्रियाज। चलिए अब पेनक्रियाज के बारे में समझ लेते हैं। तो कहाँ पर पेनक्रियाज स्थित होता है, थोड़ा सा मुझको लगता है स्पीड अप करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए ये लीवर है, लीवर का ध्यान रखिएगा, लीवर के नीचे पेट के पीछे, लीवर के नीचे पेट के पीछे स्थित होता है पेनक्रियाज, ठीक है। और इसी को हम अग्नाशय कहते हैं। यही मिश्रित ग्रंथि है, ध्यान रखिएगा। इस ग्रंथि को हम किस नाम से जानते हैं, मिश्रित ग्रंथि के नाम से हम जानते हैं, ठीक। मिक्स्ड ग्लैंड है ये। कैसा ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड है। कैसे मिक्स्ड ग्लैंड है? ये जो ग्रंथि है हमारे शरीर की एकमात्र ऐसी ग्रंथि जो अंतःस्रावी के साथ साथ बहिःस्रावी ग्रंथि है। समझ लीजिएगा इस चीज को, अंतःस्रावी, अंतःस्रावी ध्यान रखिएगा, अंतःस्रावी के साथ साथ बहिःस्रावी, यानी अंतः मैं कहूं तो इंडो कहूंगा, इंडोक्राइन के साथ साथ ये एक्सोक्राइन भी है, ठीक है, समझिएगा, इंडोक्राइन के साथ एक्सोक्राइन भी है। और क्या मतलब होता है इंडोक्राइन और क्या मतलब होता है एक्सोक्राइन का, वो समझा रहा हूं। अंतःस्रावी ग्रंथि वह ग्रंथि होता है जो अपने सिक्रेशन का, अपने हार्मोन्स की या अपने पदार्थ को ब्लड में डालता है। आराम से समझना इसको, कहाँ डालता है भाई, ब्लड में डालता है, ठीक है। दीपांजलि जी ठीक है सर, स्पीड रजनी ज़्यादा फास्ट से समझ नहीं आता, ठीक, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आपके पास समय है, हमारे पास भी समय है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रखना, अंतःस्रावी ग्रंथि उस ग्रंथि को कहते हैं जो अपने पदार्थ को, अपने सिक्रेशन को, अपने प्रोडक्ट को डायरेक्ट ब्लड में डालता है। कहाँ डालता है? ब्लड में, यानी ब्लड वेसल्स में, रक्त वाहिनियों, वाहियाँ, वाहिनियों में डालेगा। हिंदी में मेरा थोड़ा सा हाथ तंग है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिए, बहिःस्रावी ग्रंथि उस ग्रंथि को कहते हैं जो अपने, उसके पास अपना पाइप होता है, अपना डक्ट होता है, अपना नलिका होता है, वो अपने नलिका के माध्यम से डायरेक्ट उस ऑर्गन तक डालेगा जहां उसकी जरूरत है, तो वो हो जाता है बहिःस्रावी ग्रंथि। आया समझ में? इसलिए इसको मिक्स्ड ग्लैंड के नाम से हम जानते हैं। अब ध्यान रखिएगा, ये जो ग्लैंड है यहां से चार प्रकार के कोशिका पाए जाते हैं, ठीक है। पेनक्रियाज में चार अलग अलग टाइप्स के सेल्स पाए जाते हैं और उन सेल्स का नाम क्या है भाई? पहला है अल्फा सेल, दूसरा है बीटा सेल, तीसरा है डेल्टा सेल, चौथा है पीपी सेल। समझिएगा, यहां पर हिंदी करने का कोई जरूरत नहीं था, ठीक, इसलिए नहीं किया हूं। अल्फा सेल, बीटा सेल, जैसे अल्फा ये हो गया, बीटा ये हो गया, और शायद डेल्टा ऐसा कुछ होता है ना, एट नहीं, ऐसा कुछ ध्यान नहीं आ रहा है, डेल्टा सेल और पीपी सेल। अब ध्यान रखिएगा, इसमें आप ध्यान रखिएगा, इसमें चार अलग अलग प्रकार के कोशिका होते हैं। अब ये चार अलग अलग के प्रकार की कोशिका हैं तो चार अलग अलग प्रकार के हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है या पाचक रस का सिक्रेशन होता है। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा, अल्फा सेल से ग्लूकोगॉन निकलता है, बड़ा सिंपल सा समझिएगा।
अल्फा सेल से क्या निकलता है? ग्लूकोगॉन निकलता है, ठीक है। दूसरा देखिएगा, बीटा सेल से इंसुलिन निकलता है, ठीक है। और ये भी पूछ देगा, ठीक, लैंगरहैंस का द्वीप, यहां पर एक द्वीप पाया जाता है जिसको लैंगरहैंस का द्वीप कहते हैं, लैंगरहैंस का द्वीप, लैंगरहैंस के बीटा कोशिका, ऐसे बार बार बोला जाता है, ठीक, ध्यान रखिएगा, द्वीप लैंगरहैंस के बीटा कोशिका से इंसुलिन का स्रावण होता है। आ रहा है समझ में? तो ये हो गया अल्फा सेल से ग्लूकोगॉन, बीटा सेल से इंसुलिन, डेटा से डेल्टा सेल से सोमेटोस्टेटिन निकलता है। हिंदी में भी अगर मैं लिखूं तो ऐसे ही लिखूंगा ना, सोमेटो, सोमेटोस्टेटिन, स्टेटिन, तो सोमेटोस्टेटिन निकलता है क्या, ठीक है, डेल्टा सेल से। पीपी सेल से निकलता है पॉलीपेप्टाइड, ध्यान रखिएगा। अब इसका ज़्यादा काम नहीं है, इन दोनों का ज़्यादा काम नहीं पढ़ने वाले हैं हम, इन दोनों के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब भाई देखिएगा ये कहाँ से निकल रहा है भाई, इस चीज़ को मैं बताना ही भूल गया, ये निकल रहा है अंतःस्रावी वाले भाग से, ठीक है, इंडोक्राइन वाले भाग से, ध्यान रखिएगा, इंडोक्राइन, ठीक, इंडोक्राइन वाले भाग से, अंतःस्रावी वाले भाग से क्या निकल रहा है, ये चार हार्मोन। अब आ जाते हैं बाहि बहिस्रावी यानी एक्सोक्राइन वाले भाग से, ठीक, तो ध्यान रखिएगा एक्सोक्राइन वाले भाग में एक सेल पाया जाता है जिसको एसिनी कोशिका कहते हैं। क्या कहते हैं? एसिनी कोशिका। इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, एसिनी कोशिका कहाँ पाई जाती है, तो एसिनी कोशिका पाया जाता है दोस्तों, ठीक है, आपके पेनक्रियाज में, ठीक है। तो ध्यान रखना कि बहिस्रावी ग्रंथि जो है, ठीक, बहिस्रावी जो एरिया है वो एसिनी सेल है। एसिनी सेल से हमारे पास क्या निकलता है, अग्नाशयी रस निकलता है, पेनक्रियाटिक जूस निकलता है। ध्यान रखिएगा, एकमात्र प्रोडक्ट आपका पेनक्रियाटिक जूस, लेकिन उस पेनक्रियाटिक जूस में कोई सिंगल जूस नहीं है वो, ठीक है, वो मल्टीपल जूस का क्या है, सेट है। तो ये अग्नाशयी रस में क्या क्या पाया जाता है, तो सबसे पहला पाया जाता है ट्रिप्सिनोजिन। इसका हिंदी में लिखते हुए चलता हूं, ध्यान रखिएगा, ट्रिप्सिनोजिन या नोजन, ध्यान रखिएगा ट्रिप्सिनोजन, ठीक है। काइमोट्रिप्सिनोजिन, ध्यान रखिएगा, काइमो, काइमोट्रिप्सिनोजिन, काइमोट्रिप्सिनोजिन, ट्रिप्सिनोजिन, ठीक है। अब ध्यान रखिए तीसरा एमाइलेज, एमाइलेज ध्यान रखिएगा, याद आया आपको एमाइलेज, एक एमाइलेज था जो मुख में निकला था लार, ये है आपका पेनक्रियाटिक एमाइलेज, इसका नामकरण ही ऐसा कर दिए ना, पेनक्रियाटिक एमाइलेज, वो था लार का एमाइलेज, ठीक है। तो यहाँ पर भी एमाइलेज मिलता है और उसके बाद निकलता है न्यूक्लिएज। अब हमको काम इन तीनों से है, ठीक है। अब इन तीनों हार्मोन्स के बारे में पढ़ेंगे, बस यहाँ पर मेरा बात यह था कि introduction कराना। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ इस डायग्राम से संबंधित ध्यान रखिएगा, ये जो देख रहे हैं आप गॉल ब्लाडर, गॉल ब्लाडर का मतलब होता है पित्ताशय। तो गॉल ब्लाडर से जब ये आपका क्या कहते हैं, ये पित्त, पित्त जब आता है तो ये मान लो ये इसका मार्ग है, ठीक है। अब ध्यान रखना, यहाँ पेनक्रियाज का जो, पेनक्रियाज से भी जो एक डक्ट निकलता है, ये दोनों डक्ट आपस में इस प्रकार से मिल जाते हैं, ठीक है, और आपस में मिलकर एक कॉमन डक्ट बना लेते हैं। इस चीज को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, ठीक है। गोल ब्लाडर से जो डक्ट आता है, यानी कि लीवर से जो डक्ट आता है, वो पेनक्रियाज के डक्ट से एक साथ मिल जाते हैं। दो अलग अलग रोड जो है, ठीक है, एक ग्राम पंचायत का रोड, फिर मनरेगा वाला या कहें प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, और एक आपका नेशनल हाईवे, दोनों मिल के एक सिंगल रोड बना ले रहा है, ठीक है, यानी कि ये छोटा रोड जो है एक दूसरे रोड में मिल जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा, ये दोनों रोड अलग अलग आते हैं और सिंगल में मिल जा रहे हैं, यानी कि कॉमन पैसेज है यहाँ पर, कॉमन पैसेज है दोनों के, ठीक है, प्रोडक्ट का जो सिक्रेशन होता है वो कॉमन पैसेज है। पायसीकरण क्या होता है देखो, ठीक है, ये आने वाला है, जब पाचन पढ़ेंगे आएगा। पायसीकरण का मतलब होता है जैसे कि आप पानी में क्या करते हो, जब तेल डालते हो, जब मिलाते हो तो देखोगे कि वो छोटे-छोटे अलग-अलग कण में बट गया है, जोर से घुमाओ, जोर से मिलाओगे तो पायसीकरण का मतलब होता है जो वसा होता है, जो बड़ी अणु होते हैं उसको छोटे-छोटे अणुओं में तोड़ देना, बस वही पायसीकरण है, ठीक है। आइए समझते हैं। अब ध्यान रखिएगा, पाचन में आ जाते हैं। तो पाचन, अब हम पाचन चालू कर रहे हैं। अभी तक केवल introduction था दोस्तों, ठीक है, अभी तक introduction था, ठीक। अब introduction के बाद हम आ जाते हैं कहां पर, पाचन में। तो पाचन के पांच स्टेप होते हैं। कितने स्टेप होते हैं? फाइव स्टेप। ध्यान रखिएगा, पांच स्टेप होते हैं। पहला है इंजेशन, जिसको हम अंतर्ग्रहण करते हैं, अर्थात भोजन को मुख में डालना ही अंतर्ग्रहण कहलाता है। ध्यान रखिएगा, ये भोजन को मुख में डालना ही अंतर्ग्रहण कहलाता है, ठीक है। दूसरा है पाचन। पाचन जो है मुख से लेकर, ध्यान रखिएगा, छोटी आंत तक होता है, ठीक है। तीसरा है एब्जॉर्प्शन। जब ये पाचन हो गया तो भाई पाचन से जो सरल पदार्थ हमको मिलेंगे उसको अवशोषण करके हमारा शरीर उसका उपयोग करेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा अवशोषण, ठीक है। अगला है एसिमिलेशन, स्वांगीकरण। ये कोशिकाओं तक चला जाता है, जो ठीक पाचक रस है, पाचक रस बोलता हूँ, जो हमारे काम की चीज है, जो पच के हमको प्राप्त हुआ है, वो कोशिकाओं तक पहुंच जाता है। अब कोशिका में पहुंच के बाद वो हमको एनर्जी रिलीज करता है, ठीक है, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, डिफेक्शन, डिफेक्शन का मतलब वो होता है बहिष्करण। उसके बाद आप रोज सुबह जाते हो बहिष्करण करने के लिए, ठीक है। चलिए, तो ठीक है, क्या हो गया, अंतःग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, उसके बाद बहिष्करण, फूड जो है बाहर निकल जाता है। तो ये हो गया हमारे, ठीक है, पाचन तंत्र के पांच बेसिक स्टेप्स। अब आइए समझिए इस चीज को, ठीक है। अब देखिए एक्चुअली क्या है, टेस्ट भी ऑर्गेनाइज होता है, तो अगर आप टेस्ट देना चाह रहे हैं, क्या भाई चंद्रशेखर सर हिस्ट्री भी बढ़िया पढ़ाते हो दोस्तों, ठीक है। चलिए अब ध्यान रखिएगा, अब हम पाचन पढ़ने वाले हैं, लेकिन हमारे पास एक टेस्ट का भी हमारा जो टाइम है वो भी हो चुका है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान रखिएगा, ठीक, अभी हमारे पास काफ़ी कंटेंट है। ठीक, कितना कंटेंट है लगभग ध्यान रखिएगा, पाचन पूरा बचा हुआ, हमने अभी केवल केवल introduction दिया है। ठीक है, तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप एक टेस्ट दे सकते हैं, जो भी टेस्ट देना है वो आप टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, पाँच मिनट का हम थोड़ा सा एक ब्रेक ले लेते हैं, ठीक है, ताकि हम भी पानी पी लें, समझ में आया? तो पाँच मिनट का एक छोटा सा ब्रेक, और छोटे से ब्रेक के बाद हम फिर से आएंगे पाचन में। अब हम देखते हैं कि आप अभी फिलहाल यहाँ पर, ठीक है, जितने लोग आ रहे हैं, ठीक, वो लोग फिर से ज्वाइन करते हैं कि नहीं। ठीक है, तो ध्यान रखिए दोस्तों, अभी पूरा पाचन बचा है, अभी ने आपने केवल ट्रेलर देखा है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। तो पाचन अब हम पढ़ेंगे, यहाँ देखो अब पाचन पढ़ने वाले हैं। उसके बाद ठीक है, छोटी आंत में पाचन कैसे होता है देखिए, ठीक है, आपके पेट में पाचन कैसा होता है, ये सारी चीज़ें अभी बचा हुआ है। ठीक, ये सारी चीज़ें बचा हुआ है, सब आपका मेन चीज़ आपका बचा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें अभी आपको मिलेगा तब मिलेगा, ठीक है, जब अभी आप वापस आओगे। तो ये सारा कंटेंट हमारा अभी बचा हुआ है। तो चलिए अब आप जाइए ऐप में, आप एक छोटा सा टेस्ट दे दीजिए, और इसके दौरान मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लेता हूँ। ठीक है, इस थोड़े से ब्रेक के बाद हम फिर से मिलेंगे, ठीक है, सात मिनट बाद मिलेंगे, पाँच से सात मिनट तक। तो चलिए जाइए, आप आ जाइए, और जिनको नहीं देना वो लॉगिन रहिए। ठीक है, आपके लिए भी ब्रेक है, चाय ले लो भाई, चाय नाश्ता कर लो। ठीक है, ज़्यादा देर तक नहीं, ऐसे आप बैठे बैठे सारे चीज़ कर सकते हो, हम तो यहाँ से नहीं हिल सकते। तो ये पाँच मिनट का ब्रेक आपके टेस्ट के लिए और मेरे लिए एक ब्रेक है, ठीक है, ताकि हम थोड़े देर बाद फिर से मिलेंगे, ठीक, पाचन में। चलिए।
हाँ अब समझ में आया वॉइस क्यों नहीं आ रही है। ठीक ठीक, हाँ हाँ, मैंने माइक खुद बंद करके रखा था। ठीक है, अब आ रही है आवाज़। ठीक है, मैं ये बोल रहा था जो टेस्ट नहीं दे पा रहा है वो COCO App में जाएंगे, वहाँ टेस्ट दे पाएंगे। ठीक है रीना जी, ठीक, अब मेरी आवाज़ आ रही होगी। ठीक है, बस एक मिनट का और समय है, जो निर्धारित समय है उसको चलते हैं, फॉलो करते हैं। अब आ रही है आवाज़? अब आ रही है आवाज़ बताइए। ठीक है, आ रही है आवाज़? हाँ चलिए अब हम चालू करते हैं क्लास को अपना। ठीक है, चलिए अब आ जाइए थोड़ा सा इस मोड पे। हाँ बस आ जाएगा थोड़ा देर में, रिजल्ट मेरे पास आएगा। ठीक है, रिजल्ट छपने वाला है, प्रिंटिंग प्रेस में गया है, छप के आएगा तो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं। हाँ बताऊंगा संजू, चिंता मत करो ना यार, क्यों अपेंडिक्स के पीछे पड़े हो बेचारा, क्या समस्या है क्या? निकालता हूँ, आओ निकाल देता हूँ अपेंडिक्स को। ठीक है, चलिए अब हम देख लेते हैं पाचन क्या होता है, कैसे होता है। अभी तक हमने केवल introduction दिया, दिया था। अब उस introduction अगर आपके दिमाग में है, ठीक है, तब आप कहीं जाके पा, जो पाचन का जो मेन मार्ग है वो अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि अगर मैं एक साथ दोनों को बता देता तो बड़ा दिक्कत हो जाता, मेले में आप गुम हो जाते, कुंभ मेले में। अब आपका एक विशेष काम है कि आप एक कोरा कॉपी ले लीजिएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा कोरा कॉपी, और वहाँ से चीज़ों को लिखते हुए चलिएगा। और सारे चीज़ को जो बताऊंगा मैं उसको फ्लो चार्ट के रूप में लिखना है, पॉइंट वाइज लिखना है, और केवल एक पेज में लिखना है, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो पेज हो जाए। और मेरा प्रयास ये रहेगा कि आप एक पेज में लिखें, ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, ताकि एक बार में सारा चीज़ दिखे, भले वो दो पेज में चल जाए, लेकिन आप उसको क्या कीजिएगा, एक पेज में कन्वर्ट कर लीजिएगा। और तब से बताऊंगा, वो अभी बता नहीं रहा हूं, मैं जब बताऊंगा ना कि यहाँ से लिखना है वहीं से लिखना है आपको, ठीक है। जैसे मैं अगर बोलूँगा मुख में पाचन, फिर से रिपीट करूँगा मुख में, उसके बाद जब मैं बोलूँगा उदर में पाचन, पेट में, ठीक है, जब मैं बोलूँगा छोटी आंत में पाचन, तो इसको लिखना है। तो चलिए अब हम चालू करते हैं ह्यूमंस में डाइजेशंस, ठीक है। Digestion का मतलब पाचन। अब समझिएगा, पता तो है भोजन कैसा आता है कैसा जाता है। अब ध्यान रखिएगा, भोजन के लिए हमने यहाँ पर एक, ठीक है, मार्ग बना के रखा है, यानी ये कहूँ कि भोजन का एक हमने फ्लो चार्ट बना के रखा है। देखो, भोजन सबसे पहले मुख गुहा में आता है, सिंपल सा बात है, बकल कैविटी में, बकल कैविटी में आता है। कहाँ आता है? बकल कैविटी में। बकल कैविटी से ध्यान रखिए ग्रसनी में खुलती है, फेरेंक्स में। कहाँ खुलती है? फेरेंक्स में। यह है कॉमन पैसेज, ठीक है, भोजन का भी साथ ही साथ, ठीक है, आपके हवा का भी, यानी जो सांस ले रहे हैं वो भी और जो मुख से भोजन कर रहे हैं वो भी, दोनों एक साथ आते हैं नीचे, ठीक है। ग्रसिका यानी इसोफेगस में जाते हैं, ये वाला रहा इसोफेगस, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये रहा इसोफेगस, ये रहा आपका इसोफेगस, ठीक है। तो भोजन जो है इसोफेगस में आया, ठीक है। इसोफेगस के बाद, ये केवल एक कॉमन चर्चा है ना, ध्यान रखिएगा, इसोफेगस के बाद भोजन जो है आमाशय में जाता है। आमाशय का मतलब stomach, ठीक, समझिएगा, आमाशय का मतलब होता है stomach. और stomach के तीन भाग होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं। पहला को कहते हैं जठर आगम, ठीक है, जिसको हम कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में कहेंगे कार्डिक, समझिएगा कार्डिक। दूसरा है फंडिस, फंडिस, और तीसरा है जठर निर्गम, इसका मतलब है पाइलोरिक, पाइलोरिक, समझिएगा इस चीज को। पहला है जठर आगम, दूसरा है फंडिस, तीसरा है जठर निर्गम, निर्गम मतलब चले जाना, यानी कार्डिस, फंडिस और पाइलोरिक। अब मैं आपको बताता हूं, ध्यान रखना, ये रहा आपका पेट, ये उधर ये वाला हिस्सा छोटा सा यहां पर दिखाई दे रहा है, देखिएगा, ये इसके तीन पार्ट हैं जो कि आगे है पढ़ने वाले हैं। ये जो ऊपर का पार्ट है ये कार्डिक है, कार्डिक, कार्डिक इसलिए कहते हैं कि देखो यार यहीं पर हृदय है आपका, ये देखो यहीं पर हृदय है, ये क्या है, हृदय है, ठीक है। चूंकि हमारे पेट का, हमारे उदर का ये हिस्सा हमारे हृदय के पास होता है, इसलिए पेट के इस हिस्से को कार्डिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कार्डिक। कार्डिक को हम जठर आगम कहते हैं। जठर में जहां पर भोजन का आगमन होता है उसी को जठर आगम कहते हैं, ठीक है। और आगे जाएंगे तो ये वाला हिस्सा फंडिक है, ध्यान रखना, फंडिस, फंडिस, ध्यान रखिएगा, फंडिस, ये थोड़ा सा आगे वाला हिस्सा, और जो लास्ट का हिस्सा ये पाइलोरिक है, पाइलोरिक, ध्यान रखिएगा, पाइलोरिक, ये जो लास्ट का हिस्सा जठर का निर्गम का हिस्सा, यानी जहां पर पेट समाप्त होता है। तो तीन हिस्से हो गए, कार्डिक, फंडिस और पाइलोरिक। आया समझ में यहां तक? अब भोजन जो है आगे जाता है छोटी आंत में, ध्यान रखना, ये पीछे से मैं आपको आगे से बना दे रहा हूं, यहां पर से ध्यान रखना। अच्छा, ये पेट का आकार कैसा होता है? पेट का आकार जो है ध्यान रखना, आकार, ठीक है, इसका आकार जो होता है जे शेप होता है। समझिएगा इस चीज को, पेट का आकार कैसा होता है, आमाशय stomach का आकार कैसा होता है, तो इसका आकार होता है जे शेप। अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये आगे जाके देखना एक इस प्रकार से ट नुमा संरचना में मिल जाता है, ट, ठीक, ध्यान रखिएगा इस प्रकार से ट, इसी को कहते हैं, ध्यान रखना, डिओडिनम। ये क्या है, छोटी आंत का पहला हिस्सा डिओडिनम, डिओडिनम, ठीक है। बीच का हिस्सा है उसको कहते हैं हम जेजुनम, आराम से देखिएगा जेजुनम। और जो लास्ट में ये हिस्सा जो यहां पर, यहां पर आके मिलता है, ध्यान रखना, बड़ी आंत में घुसता है, ये बड़ी आंत है ना, बड़ी आंत में, इसी को कहते हैं हम, ठीक है, छोटी आंत का इस हिस्सा को इलियम। अब इसी को हिंदी में इस प्रकार से देखेंगे, ठीक है, ध्यान रखना, ये है हमारा हिंदी में, ये शुरू का हिस्सा है ग्रहणी, ठीक है, डिओडिनम। अग्र क्षुद्रांत यानी आंत का पहला हिस्सा अग्र क्षुद्रांत, ये है जेजुनम, और क्षुद्रांत मतलब ये है इलियम। आ रहा समझ में, ठीक है। ग्रहणी का मतलब हो गया डिओडिनम और इसका आकार होता है ट जैसे, ठीक है। अग्र क्षुद्रांत ये हो गया जेजुनम जो कि बीच का हिस्सा है, और ये जो लास्ट में बड़ी आंत में घुसता है जिस स्थान पे, उसी को हम इलियम कहते हैं, क्षुद्रांत कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, छोटी आंत अर्थात small intestine, small intestine, intestine, small intestine के तीन पार्ट हो गए, ठीक है, कौन कौन सा, डिओडिनम, जेजुनम, इलियम, आराम से समझिएगा। अब आ जाइए, भोजन जो है इस बड़ी आंत में प्रवेश करेगा, ठीक है, आपको स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा होगा, ठीक, बड़ी आंत में प्रवेश करेगा। तो बड़ी आंत का जो पहला हिस्सा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, लार्ज इंटेस्टाइन ना, पहले यहां लिख लेता हूं, लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन का पहला हिस्सा जिसको अंधनाल कहते हैं, अंधनाल, ठीक है, इंग्लिश में यहां पर हम लिखेंगे सिकम, क्या लिखेंगे, सिकम। दूसरा है बृहदांत यानी कोलन, और तीसरा है मलाशय यानी कि रेक्टम, ठीक, समझिएगा इस चीज को, सिकम, कोलन और रेक्टम, आगे जाके ये नाम और आने वाला है। तो यहां पर एट ए ग्लांस, एक झलक में आप ये जान लो कि किस प्रकार से है भोजन। देखो ये पेट से आया भाई, मुख से, यहां समझना, यहां पर, ठीक, भोजन यहां आया मुख से, ठीक है, ये ग्रसनी के माध्यम से गया, ठीक, यहां पर विंड पाइप को छोड़ दिया, ध्यान रखना, ठीक है, ये गलेट से होता हुआ गया। ये देखो यहां पर एक पाइप है, इसको नाम है gullet, G U double L E T, और यहां पर एक जो पाइप है जिसका नाम था, ठीक है, ग्लोटिस, ग्लोटिस, ये निकल जाता है फेफड़ा की ओर, ध्यान रखिएगा, लंग्स, लंग्स की ओर, जो नीचे निकल जाता है वो गलेट की ओर निकलता है, ठीक है। अब भोजन कहाँ चल जाएगा, आपके पेट में। पेट के तीन भाग है, कार्डिक, फंडिक्स और पाइलोरिक, ठीक है। पेट के बाद छोटी आंत में भोजन जाएगा, डेडुनम, जेजुनम, इलियम, ग्रहणी, अग्र क्षुद्रांत और क्षुद्रांत। उसके बाद भोजन जो है बड़ी आंत में घुसेगा, उसका नाम है सिकम, कोलन और रेक्टम।
अंधनाल, बृहदांत्र और मलाशय। तो ध्यान रखना सिकम कौन है, ठीक, ये शुरू का हिस्सा जो है ये सिकम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये पूरा हिस्सा कोलन है, ये भी कोलन है, ये भी कोलन है, और ये जो लास्ट का हिस्सा है ये आपका रेक्टम है। इसका एक और अब मैं आपका बड़ा डायग्राम आपको बताऊंगा, आया समझ में। अब ध्यान रखिएगा, आगे बढ़ते हैं। ये तो था केवल introduction, अब एक एक करके हम पाचन को देखते चलते हैं, कुछ चीज़ें रिपीट होने वाली है, आपके लिए बढ़िया है, ठीक है। अब हम फिर से पढ़ लेते हैं मुख में पाचन, लार में। तो लार को आपने पढ़ लिया है, इसलिए मैं इसको सुपर फास्ट स्पीड से पढ़ाऊंगा, वंदे मातरम एक्सप्रेस की तरह। तो ध्यान रखिएगा, चूंकि हमारे यहाँ बुलेट ट्रेन नहीं चलता है तो हम कैसे चल सकते हैं उस प्रकार से। तो लार, लार का मतलब होता है सलाइवा, लार का मतलब होता है सलाइवा, ध्यान रखिएगा सलाइवा। तो सलाइवा में दो विशेष चीज पाए जाते हैं, विद्युत अपघट्य पाए जाते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स पाए जाते हैं, अर्थात यहाँ पर सोडियम आयन, पोटेशियम आयन और क्लोरिन आयन के अलावा बाइकार्बोनेट्स पाए जाते हैं, बाइकार्बोनेट्स, ध्यान रखिएगा, बाइकार्बोनेट्स पाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपके मुख में जो लार होता है उस लार का जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है, जो सबसे ज्यादा है, वो है विद्युत अपघट्य कहलाता है। इलेक्ट्रोलाइट सोडियम आयन है, आपका देखिए पोटेशियम आयन, क्लोरीन आयन है ना, साथ ही साथ बाइकार्बोनेट्स पाया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरा चीज एंजाइम, जिसको आपने पढ़ा है। पहला पढ़ा था कि एमाइलेज पाया जाता है, जिसको हम टाइलिन के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका काम था स्टार्च को, ध्यान रखना, माल्टोज में तोड़ देना। स्टार्च पहले बता चुका हूं, पॉलीसेकेराइड, ग्लूकोज, ग्लूकोज, ग्लूकोज का एक लंबी श्रृंखला, इसको माल आपका ये जो टाइलिन है दो दो पीस में काट देता है, दो दो का एक सेट, उसी को हम कहते हैं माल्टोज। ये देखो, ये ग्लूकोज ग्लूकोज का एक सेट, फिर ये ग्लूकोज ग्लूकोज का एक सेट, ऐसा ऐसे काट देता है। जबकि स्टार्च जो होता है ये आपका मांड जो होता है इस प्रकार के ग्लूकोज का एक बहुत लंबी श्रृंखला होती है, बहुत लंबी श्रृंखला, और उसी को ये एमाइलेज, ठीक है, ध्यान रखना, स्टार्च को इस ये एमाइलेज जो है माल्टोज में तोड़ देता है। ये पढ़ चुके थे। सेकेंड चीज हमने ये पढ़ा था कि जो लाइसोजाइम होता है, लाइसोजाइम ये गार्ड है, सिक्योरिटी गार्ड है, ठीक है, ये क्या करता है, हमारे भोजन में आए हुए जीवाणुओं को नष्ट कर देता है, ठीक है, हो गया नष्ट भ्रष्ट। अब भोजन जो है मुख के बाद अंदर जाता है, तो इस समय जब लार मिल जाता है हमारे मुख के भोजन से, तब भोजन का नाम क्या कहलाता है, बोलस। तो मैंने क्या बताया था भाई, लार प्लस भोजन क्या बनता है, इज इक्वल टू बोलस, ठीक है, ध्यान रखना बोलस। अब ध्यान रखिएगा, लार जो होता है, ठीक है, क्या होना चाहिए, अब लार जो है, लार बोलस जो है भोजन की ओर नीचे गया। अब समझिए यहां पर, ये देखिए, ठीक है, अब भोजन जो है कहां पहुंचता है, आमाशय में पहुंचता है। अब मैं आपको एक और चीज बता दूं जो यहां पर हम छूट गया। अब देखिएगा, ये मुख है, छोटा सा मैं डायग्राम बना ले रहा हूं, ठीक, ये ये जो मुख है इसका जरूरत पड़ेगा मुझको, ठीक, तो मैं छोटा सा बना रहा हूं। ये जो मुख है, तो मुख से जब हम नीचे की ओर आते हैं इस प्रकार से, ये लो मान लो ये पेट है, ठीक है, अब समझो कि भोजन जो है किस प्रकार से हमारे आहार नाल पे आता है। आहार नाल जो है, ठीक, बहुत पतला होता है, ध्यान रखिएगा। आहार नाल और आपका जो सांस नली उसके बारे में बता देता हूँ आपको। ध्यान देखे होंगे, ये देखो गर्दन को छुओ, छू के देखो सब, आपको टाइट दिखाई दे रहा होगा, यानी ये जो जा रहा है ये श्वास नली है, अगर इसको काटोगे तो श्वास जो है वो अवरुद्ध होगा। ठीक है, इसका मतलब होता है हमको जब ध्यान रखिएगा सांस लेना होता है तो हमारी श्वास नली बिल्कुल पाइप की तरह एकदम खुली हुई होना चाहिए, इसलिए इसमें कार्टिलेज पाया जाता है। कार्टिलेज मतलब उपास्थि पाया जाता है। ये जो गर्दन में आप देख रहे हैं ना, थोड़ा सा जो आपको एहसास हो रहा है, ठीक है, इसको दबा दोगे यहीं पर आपका स्वर नली भी होता है, ध्यान रखना, ज़्यादा जोर से मत दबाना, ठीक है, आवाज़ बदल जाएगा। अब ध्यान रखिएगा ये जो भोजन होता है, ठीक है, भोजन ये गया भोजन। अब भोजन जो यहाँ पर आता है तो इस प्रकार से नहीं आता दोस्तों, ये भोजन इस प्रकार से है तो टप से नहीं गिर गया, ठीक, जैसे हमने कुएं में हम पत्थर गिराते हैं और ठप से नहीं गिर जाता है, वैसे नहीं गिरता है, ये काफ़ी पतला होता है और ध्यान रखिएगा कुछ इस प्रकार से रहेगा ये, ठीक है। अब इसमें इसके बीच में भोजन का ये कण है ऐसा करके, ठीक है, तो वह सरकते सरकते जाता है। जैसे कि मान लो, ठीक है, एक छोटा सा बच्चा को अगर हम किसी चीज़ में, जैसे आजकल देखो बोरवेल में गिर जाता है, बोरवेल में गिर जाता है तो सरकते सरकते नीचे खिसकता है ना, तो वही है संकरी नली में भोजन जो है ठीक जाता है और कुछ इस प्रकार की संरचना बना लेता है, ऐसा टाइप का, ऐसा टाइप का, ऐसा गोल हो जाएगा, फिर ये खसकते खसकते आएगा, यानी कि इस प्रकार से मोशन होता है। पेन को यहाँ रखता हूँ, ऐसे आहार नाल है आपका, ये इस प्रकार से मोशन करेगा, एकदम नागिन टाइप का। कैसा करेगा? नागिन टाइप का, समझ में आ रहा है? ऐसे ऐसे मोशन होगा और भोजन जो है नीचे जाता है। इसी गति को क्रमाकुंचन गति के नाम से हम जानते हैं। किस गति के नाम से जानते हैं? क्रमाकुंचन गति कहते हैं इसी को, क्रमाकुंचन गति, क्रमाकुंचन गति, पेरिस्टाइटल मोशन कहते हैं इसी को। किस मोशन से जानते हैं हम लोग? ठीक, पेरिस्टाइटल, पेरिस्टाइटल मोशन कहते हैं। ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, पेरिस्टाइटल मोशन से भोजन आता है। अब मैं आपको बता दूं, भोजन जब आपके पेट में आता है तो आपके पेट में, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, एक छिद्र है, ये छिद्र बोलता हूँ, ये वॉल्व है यहाँ पर, ऐसा करके एक वॉल्व है। वॉल्व मतलब समझ रहे हैं ना, यहाँ पर, ठीक है, भोजन जब आता है तब ये खुलता है, तब ये अंदर जाता है। और यहाँ पर भी एक वॉल्व है, समझिएगा, दो वॉल्व है, यानी भोजन जो है वापस नहीं जाएगा, एक बार गया तो नीचे नहीं जा पाएगा, ठीक है। हाँ वेदिका, जांजगीर में हुआ था ये। तो जो भोजन जो है यहाँ से आता है तो ध्यान रखिएगा एक वॉल्व से आता है, इसी को कार्डिक स्पिंस्टर कहते हैं, कार्डिक स्पिंस्टर, ठीक, ध्यान रखिएगा। अब इसका हिंदी मत पूछिएगा। हाँ, कार्डिक का मतलब हृदय के पास, स्पिंस्टर का मतलब होता है कपाट, ठीक है, या क्या कहना चाहिए, वलय, ठीक, ध्यान रखिएगा। कार्डिक स्पिंस्टर मतलब होता है भोजन तो आ गया, लेकिन अब भोजन जो है इस प्रकार से इधर गति नहीं करेगा। अब आप शीर्षासन कर लो, अल्टी पल्टी कर लो, ठीक है, ऊंची जंप नीची जंप, स्विमिंग कर लो, कुछ भी कर लो, ध्यान रखना कुछ भी करने के बाद ये भोजन इधर नहीं आएगा। अभी आप खाना खाओ, तुरंत सिर नीचे, पैर ऊपर करो, भोजन आ जाता है क्या नीचे? नहीं आता। क्यों नहीं आता है? ठीक है, क्यों नहीं आता? क्योंकि ये कार्डिक स्फिंक्टर इसको बंद करके रखता है, ध्यान रखना, बंद करके रखता है। लेकिन जब हमको उल्टी आना होता है, उल्टी आना होता है तो ये कार्डिक स्फिंक्टर जो है वो खुल जाता है, और खुल जाता है तब ये चीज़ें आ जाती है हमारे पास, ठीक है। और रिजल्ट छप के आ गया है आपका। चलिए भाई, हमेशा की तरह Divya number one, number one में इस बार चार लोग हैं, दिव्या, माला, प्रिया, हेमंत, ठीक, ये जो चार लोग हैं ये नंबर वन में है, यानी टॉप किए हैं, ठीक। इसके अलावा सीधा रैंक ना, ठीक, आपका दीपांजलि है पांचवें में, ध्यान रखिएगा नंबर वन टू थ्री फोर में, ठीक, सेम रैंक में है वो, ठीक। उसके बाद सीधा दीपांजलि पांचवें में आ रही है, यानी कि समान नंबर चालीस चालीस नंबर पाने वाले चार लोग हैं और अड़तीस नंबर मिला है दीपांजलि को, ठीक है। चलिए आया समझ में यहाँ तक। अब चलिए यहाँ देखिएगा, ठीक है, अब भोजन जो है यहाँ पर वापस नहीं जाने वाला कार्डिक स्फिंक्टर की वजह से। उसी प्रकार यहाँ पर भी एक इसी प्रकार का स्फिंक्टर पाया जाता है जिसकी वजह से, ठीक, ये आसानी से नीचे नहीं जाता। जब आप पेट में पहुँचते हैं, ठीक है, अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, या हटाता कुछ ऐसा हूँ कि बिल्कुल नहीं हटाऊंगा, इसको थोड़ा सा मैं छोटा करके साइड में कर देता हूँ, ये काम की चीज़ है आपकी, ठीक, ध्यान रखना, ये साइड में आ जाओ थोड़ा सा, ठीक, कितना साइड में करूँ, चलो यहाँ साइड, ठीक। अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, ठीक, जिसको हटाना है उसको हटा देता हूँ, इसको हटाता हूँ। चलिए अब ध्यान रखिएगा, जब भोजन आपके इस आमाशय में आता है, stomach में आता है, तो यहाँ पर तीन अलग अलग प्रकार के सेल पाए जाते हैं, तीन अलग अलग प्रकार के कोशिका पाए जाते हैं, उसके बारे में जान लीजिए। तीन अलग अलग प्रकार के कोशिका, एक को कहते हैं हम श्लेष्मा ग्रीवा कोशिका, म्यूकोसा नेक सेल, आराम से सुनिएगा। दूसरे को कहते हैं पेप्टिक सेल, पेप्टिक कोशिका, ध्यान रखिएगा। और तीसरा को कहते हैं ऑक्सेंटिक सेल या ऑक्सेंटिक कोशिका। आया समझ में? तीन कोशिका हैं, और ये जो तीन कोशिका हैं ये अलग अलग प्रकार के पाचक रस निकालती है। जिस प्रकार श्लेष्मा ग्रीवा कोशिका अर्थात म्यूकोसा नेक सेल जो है ये म्यूकस निकालता है। म्यूकस मतलब समझ रहे हैं ना, ठीक है, म्यूकस मतलब जैसे नाक से जो निकलता है rate, that is also called mucus, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, वो भी एक प्रकार का म्यूकस है। जो आप खांसी में जो बलगम निकलता है वो भी एक प्रकार का म्यूकस है, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो एक तरल चिपचिपा पदार्थ जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं, म्यूकस कहते हैं। आइए देखिए, ठीक है, पेप्टिक कोशिका से पेप्सिनोजिन में निकलता है, ध्यान रखिएगा, पेप्सिनोजिन एक प्रकार का पा, का प्रोटीन पाचक enzymes है, इसी का काम है प्रोटीन को पचाना, ठीक है। अब आज ये दूसरा ऑक्सेंटिक सेल, ऑक्सेंटिक सेल जो है यहां से निकलता है एच सी एल और नेज कारक, ध्यान रखिएगा, ठीक है, नेज कारक। अब इसको थोड़ा सा आप देख लो, ठीक है, अच्छे से देख लो भाई, मैं तापमान को थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ, ठीक है, उच्च और निम्न तापमान की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, आया समझ में? अब यह ध्यान रखना, तीन चीजें हैं। अब मैं आपको यह बता रहा हूं, जैसे ही भोजन, आपने अभी भोजन खाया, जैसे अभी आप गए होगे तो कुछ ना कुछ तो खाए होगे भाई, ठीक, जैसे भोजन यहां आया, कौन सा भोजन है, क्या खाए हो, क्या किए हो नाश्ता में, बताओ भाई, क्या क्या खा के आए हो, ये जो भोजन आया ऐसे, ठीक है, तो इसकी जो दीवारें हैं, इसी दीवारों में ये सारे कोशिका पाए जा रहे हैं। एक्चुअली में इसका ऐसा दीवार नहीं है जैसे ये आपको लग रहा होगा सर कि एक आपका गोल टाइप का चैम्बर नहीं, ऐसा चैम्बर नहीं है, ये बहुत मोटा होता है इस प्रकार से, बहुत मोटा होता है इस प्रकार से, बहुत मोटी एक संरचना होती है, ठीक है। और इसी में ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से आपके कोशिका इस प्रकार के सेल पाए जाएंगे, ये आपके इस प्रकार के पूरा छोटे छोटे पाए जाते हैं, ठीक। ये जो आप ग्लैंड देख रहे हैं ना, इस प्रकार से छोटे छोटे पाए जाएंगे, छोटे छोटे इस प्रकार से पूरे सब तरफ। तो ये इस प्रकार से दिखाई देता है, लेकिन इस प्रकार से नहीं है, ठीक है। ये अंदर से ठीक बहुत मोटी और स्पंजी होती है और स्पेस जो है कम रहता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा बाल्टी जैसे खाली नहीं है। अब समझिएगा, तो तीन अलग अलग कोशिका, जैसे ही भोजन अंदर आया तो सबसे पहला काम करता है म्यूकोसा नेक सेल जो है म्यूकस को निकालता है। और उससे पहले बचा बता दूं कि अभी जो बोलस आ रहा है, बोलस भोजन का इस रूप को आपने बोलस कहा था, ये अभी क्षारीय है, एल्क आपका एल्कलाइन है, ध्यान रखिएगा, क्षारीय, ठीक है, क्षारीय है, एल्कलाइन है, एल्कलाइन है। इसका मीडियम क्या है, ठीक, जब भोजन मुख से आता है अंदर तो ये क्षारीय माध्यम है। जैसे ही भोजन आया तो तुरंत जो है म्यूकस निकलता है, और म्यूकस जो क्या करता है, एक परत म्यूकस जो है पूरा इस पेट में लग जाएगा, ऐसा करके म्यूकस लग जाएगा, समझिएगा, तुरंत म्यूकस लगा, भोजन का पाचन चालू होना है, ठीक है। अब ध्यान रखना, पाव भाजी खा लियो भाई इतना समय में। अब ध्यान रखिएगा, दूसरा निकलता है ऑक्सेंटिक सेल से एचसीएल और नेज कारक, तुरंत एचसीएल निकलता है, तुरंत एचसीएल। अब समझो कि अगर म्यूकस पहले नहीं निकलता और उसके पहले अगर एचसीएल निकलता निकलता तो तो दिक्कत हो जाती भाई। एचसीएल जो है बहुत क्षारीय होता है, और क्षारीय बोलता हूँ, एसिडिक होता है, ठीक है। वो एसिडिक के कारण हमारे पेट के आंतरिक सतह को जला देता, और यह ना जला पाए, बच जाए हमारा पेट, इसीलिए सबसे पहले एक म्यूकस की परत आती है या परत लग जाती है, और उस परत के बाद ध्यान रखिएगा एचसीएल निकलता है। अब एचसीएल जब निकलेगा तो हमारा जो आमाशय है उसका जो आंतरिक सतह एचसीएल से जलेगा नहीं, इसलिए ज़्यादा उपवास नहीं करना चाहिए, समझिएगा। जो लोग ज़्यादा उपवास करते हैं उसका जो आंतरिक सतह यहाँ पर अल्सर हो जाता है। अल्सर का मतलब, ठीक है, उपवास किया और एचसीएल तो निकलेगा ही। हमारे बॉडी का एक क्लॉक होता है, टाइम होता है कि जैसे कि मान लो हम दो बजे खाना खाने के आदी हैं तो दो बजे एक बार थोड़ा सा एचसीएल निकलेगा ही, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना, ये एचसीएल जो है जला देता है इस हिस्से को। अब समझिएगा कि ये नेज कारक है क्या, इसको पूछ देता है कभी कभी। नेज कारक, नेज कारक जो है ये विटामिन बी ट्वेल्व को, विटामिन बी ट्वेल्व को ये अवशोषण करने में मदद करता है, ध्यान रखिएगा, अवशोषण, एब्जॉर्प्शन। तो विटामिन बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन करने में मदद करता है नेज कारक। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनाकोबालामाइन के नाम से भी हम जानते हैं, ध्यान रखना, याद रखना, साइना कोबाला, कोबालामाइन, ठीक है। और आपसे ये पूछेगा ऐसा कौन सा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है, तो यही साइनाकोबालामाइन में कोबाल्ट पाया जाता है, यानी विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। क्लियर है मामला? अब ध्यान रखिएगा, अब निकलता है पेप्सिनोजिन, और ध्यान रखिएगा ये पेप्सिनोजिन पेप्सिन का पाचन करेगा। लेकिन दोस्तों ये आपको बता दूं कि ये इनएक्टिव है। इनएक्टिव मतलब अभी हनुमान जी जी टाइप के ये अभी सक्रिय सक्रिय नहीं हुए हैं, अभी क्या है, इनएक्टिव है। इनएक्टिव मतलब अभी निष्क्रिय अवस्था में है, निष्क्रिय समझिएगा, निष्क्रिय अवस्था में है, ये इनएक्टिव है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा पेप्सिनोजिन अभी इनएक्टिव अवस्था में था। अब आगे जाके हम देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। अब ये इस पे समझिएगा, ठीक। अब देखिएगा अमाशय में पाचन। अब मैं आपको बता दूं कि मुख में, थोड़ा सा मैं पीछे जाता हूं, मुख में जैसे भोजन के कौन कौन से रूप है समझ लो। जो भोजन है, पहले आराम से समझो, यहाँ पर एक और चीज़ है डिफाइन का, भोजन में क्या रहेगा, या तो कार्बोहाइड्रेट रहेगा जिसको कार्ब कहते हैं, या तो प्रोटीन रहेगा, ध्यान रखिएगा प्रोटीन, ठीक, या तो रहेगा फैट यानी कि वसा। तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट यही भोजन में हमको रहते, हमारे पाए जाते हैं। अब ध्यान रखिएगा मुख में, मुख में केवल केवल किस चीज़ का पाचन हुआ था, कार्ब, कार्ब का पाचन हुआ था। तो ध्यान रखिएगा मुख में केवल कार्बोहाइड्रेट का पाचन हुआ हुआ था, वो भी तीस परसेंट का। कितने का? थर्टी परसेंट का। मुख में प्रोटीन का पाचन नहीं हुआ था, ना तो फैट का पाचन हुआ था। अब आइए समझिए यहाँ पर, ठीक है, अमाशय में पाचन, ठीक है, ध्यान रखिएगा digestion इन stomach कैसे होता है। तो सबसे पहले ये समझिए कि अमाशय में प्रोटीन और फैट का पाचन होता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता। लो समझो, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन पेट में नहीं होता, कार्बोहाइड्रेट का पाचन होगा छोटी आंत में, ठीक है। पेट में होने वाला है प्रोटीन का और फैट का पाचन। दो चीजों को दिमाग में रखना, तब आपको समझ में आएगा कि कौन सा एंजाइम जो है क्या काम करता है। अब यहां से आप अपना कॉपी पेन निकाल के लिखना चालू कर दो, ठीक है, कि आमाशय में पाचन, ये देखो ये सारी चीजों को आप ना डायग्राम के रूप में बनाते चलिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा डायग्राम के रूप में, फ्लो चार्ट के रूप में। आ रहा है समझ में? कौन कौन कॉपी पेन लेके बैठा है और वो बना रहा है। मैं बताया ना कि कुंभ मेला में भटकने वाले हो फिर अगर इस चीज को अगर आप नहीं लिखोगे, पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है, आजकल इसी प्रकार से घुस घुस के अंदर से प्रश्न पूछे जाते हैं। सर आप रायपुर नवोदय से है क्या? मैं डीएवी स्कूल से हूं भाई, डीएवी बोकारो, बोकारो मतलब समझ रहे हो ना, ठीक, पहले का बिहार और वर्तमान का झारखंड, डीएवी।
चलिए अब ध्यान रखिएगा कैसे होता है पाचन। अब मैं बताऊं कि ये जो आपके पेट के सतह से जो अलग अलग गैस निकलते हैं, इन्हीं का सम्मिलित रूप है गैस्ट्रिक, इन्हीं को गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। सारे जूस को हम एक साथ क्या कहते हैं, गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। अब ध्यान रखिएगा, ये जो गैस्ट्रिक जूस है, gastric juice is a unique combination of क्या, hydrochloric acid, lipase and pepsin. तो ध्यान रखना HCl, lipase और पेप्सिन पाया जाता है। समझिएगा, HCl आपका लाइपेज और पेप्सिन, तो तीन चीजों को आपको ध्यान देना है। एक हो गया आपका HCl, दूसरा हो गया लाइपेज और तीसरा हो गया पेप्सिन। अब यही तीनों हार्मोन्स जो है क्या, या तीनों ये जो डाइजेस्टिव एंजाइम है ये क्या का काम को करते हैं, इस चीज को ध्यान रखना है। चलिए अब ध्यान रखिएगा, जठर रस, जठर रस का मतलब हो गया गैस्ट्रिक जूस, इसमें श्लेष्मा पाया जाता है और बाइकार्बोनेट्स पाया जाता है। इसका मतलब यही है, इस जठर रस में श्लेष्मा और बाइकार्बोनेट्स भी पाए जाते हैं। अब हम पाचन करते हैं यहां से दोस्तों, ध्यान रखना। सबसे पहली बात यह समझ लो कि जो पेट में पेप्सिन, पेप्सिनोजिन नामक हार्मोन्स या जो डाइजेस्टिव एंजाइम पाया जाता है ये इनएक्टिव है। समझो, नाम ही देखो पेप्सिनोजिन, मैं हिंदी में भी यहां लिखते हुए चलता हूं, पेप्सिनोजिन, ठीक है, ऊपर लिख लेता हूं, जगह की कमी पड़ेगी, पेप्सिनोजिन, पेप्सिनोजिन, ठीक है। अब ध्यान रखना, ये जो पेप्सिनोजिन है ये इनएक्टिव है, अक्रिय है। अभी कैसा है भाई, अक्रिय, अभी ये कुछ कर नहीं सकता, इसके हाथ पैर बंधे हुए हैं। अब समझिएगा, जैसे ही HCl के संपर्क में आता है ये एक्टिव हो जाता है। अब समझो ये एक्टिव हो गया, क्या हो गया, एक्टिव। और एक्टिव रूप कौन कौन सा है इसका, पेप्सिन, यानी पेप्सिनोजिन जो है अब पेप्सिन में कन्वर्ट हो गया, पेप्सिन में बदल गया। आराम से समझना एक एक चीज को, ठीक है। पेप्सिनोजिन जो है किसमें बदल गया, पेप्सिन में बदल गया। और पेप्सिन में पहले ही बता चुका हूं कि ये प्रोटीन अपघटनीय पदार्थ है, यानी कि प्रोटीन का digestion कौन करेगा, यही करने वाला है। आया समझ में, ठीक है। यानी कि हमारे पेट में जो पेप्सिनोजिन जो अक्रिय रूप था, HCl के संपर्क में आने से पेप्सिन में बदल गया। अब पेप्सिन हथियार लेके सामने आ जाएगा और जो प्रोटीन आना है मैं उसको काट के रहूंगा। अब पेप्सिन जो है बिल्कुल बाहुबली टाइप का, ठीक है, जाएगा किसके पास, किसके पास गया था बाहुबली, ध्यान रखना। चलिए अब ध्यान रखिएगा, युद्ध करने वाला। अब ध्यान रखिएगा, वही पेप्सिन क्या करता, अब यही पेप्सिन आ गया यहां पर, ठीक है। अब जो आपके पेट में जो प्रोटीन है, जो आपने अंडा खाया है, जो आपने दूध पिया है, ठीक है, या जो आपने सोयाबीन खाया है, या जो भी प्रोटीन का जो सोर्स है, ठीक है, जो भी प्रोटीन का सोर्स है और उस सोर्स को पचाने का काम करने वाला है पेप्सिन। अब ये रहा आपके द्वारा लिया गया प्रोटीन, इस प्रोटीन को, इस प्रोटीन को ये पेप्सिन जो है दो चीज़ों में तोड़ देता है, ठीक, प्रोटियोजेज में और पेप्टोन्स में। याद रखना, हिंदी में भी यही लिखना है, ठीक है, हिंदी में इसका और कोई नाम नहीं है, समझ में आ रहा है ना, ठीक। प्रोटियोज, आप इसको हिंदी में भी इस प्रकार से लिख सकते हैं, प्रोटियोज, प्रोटियोज और पेप्टोन। इसको हिंदी में भी लिखना है तो आप पेप्टोन इसी प्रकार से लिखिएगा, ध्यान रखिएगा, पेप्टोन, पेप्टोन। आया समझ में? तो याद रखना प्रोटीन किसमें टूट गया? प्रोटीन टूट गया प्रोटियोज में और पेप्टोन में। एक्चुअली क्या है, पहले प्रोटीन में टूटता है, प्रोटीन जो है प्रोटियोज में टूट जाता है, और यहां पर एक और चीज आ जाता है, ठीक है, वो भी बता दे रहा हूं मैं। यहां पर आ जाता है एच टू ओ, ठीक है। जब एच टू ओ के संपर्क में प्रोटियोज आता है तो उसका बहुत सारा हिस्सा पेप्टोन्स में टूट जाता है, ठीक है, बहुत सारा हिस्सा ना, सब के सब नहीं, यानी कि अभी भी यहाँ पर प्रोटीन बचा है, हंड्रेड परसेंट पाचन नहीं हो गया, हंड्रेड परसेंट पाचन नहीं हुआ, ध्यान रखिएगा। प्रोटीन को पचाने के लिए दो ही एंजाइम काम आने वाले हैं, एक काम आएगा ट्रिप्सिन, ठीक है, छोटी आंत में, और यहाँ पेप्सिन, दोनों सीन वाले जो है ना, ठीक, पेप्सिन और ट्रिप्सिन दोनों सीन वाले प्रोटीन को पचाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटीन पच रहा है तो प्रोटीन जो है क्रमशः किस में टूट गया, पेप्टोन्स में, मतलब प्रोटियोज में, और ये प्रोटियोज जल की उपस्थिति में पेप्टोन्स में, यानी कि अभी कुछ मात्रा में प्रोटीन अभी भी बचा है, ठीक है, प्रोटियोज भी बचा है और पेप्टोन्स भी बचा है। ये हो गया पहला काम। अब आ जाइए, ठीक, जो वसा है, ठीक, ध्यान रखना हमेशा वसा का पाचन जो है लाइपेज के सहायता से होता है। किसके सहायता से होता है? लाइपेज। तो वसा, ये जो फैट देख रहे हैं जिसको हम वसा कहते हैं, ठीक है, वसा किसको चर्बी चढ़ी है बताओ भाई? चर्बी एक शरीर में चढ़ता है, एक दिमाग में चढ़ता है। जिसको शरीर में चढ़ता है उसको कम किया जा सकता है, और जिसकी चर्बी दिमाग में चढ़ गया ना, ठीक है, उसको कम नहीं किया जा सकता है। कोई भी एक्सरसाइज कर लो, कम होने वाला नहीं है। आया समझ में? अब वसा को पचाते हैं, ध्यान रखना, वसा को लाइपेज पचाता है। और कौन सा लाइपेज? जठर लाइपेज, याद रखना, यानी पेट का लाइपेज है। इसका मतलब लाइपेज एक जगह और आने वाला है, ठीक, ध्यान रखिएगा, लाइपेज और आने वाला है छोटी आंत में, ठीक है। तो फैट अर्थात ये जो लाइपेज है जो कि जठर से निकलता है, ये क्या करता है, वसा का इमल्सिफिकेशन कर देता है। देखो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। अब समझो इमल्सिफिकेशन क्या है, अब समझो इमल्सिफिकेशन क्या है, तो मैं बताता हूं इमल्सिफिकेशन क्या है। यहां पर देखो, ये वसा के बहुत बड़ा अणु, ये क्या है, वसा, वसा। अब जब ध्यान रखना, ठीक, ये लाइपेज पहुंच गया, कौन पहुंच गया भाई, लाइपेज। यहां पर लिख देता हूं लाइपेज, लाइपेज, लाइपेज इस पे एक्ट करेगा, इस पे क्रिया करेगा, और इस पे क्रिया करके लाइपेज जो है इसको छोटे छोटे वसा के अणुओं में इस प्रकार तोड़ देता है। अब इससे क्या होगा, आपको ज़्यादा सरफेस मिलेगा। इसका जो सरफेस है और इसका देखो सब सरफेस, तो इसमें ज़्यादा सरफेस मिलेगा, यानी कि वसा, वसा का इमल्सिफिकेशन का मतलब होता है वसा के जो बड़े अणु हैं उसको छोटे छोटे अणुओं में तोड़ देता है। तो सिंपल सी बात है, पेट में क्या हुआ, ठीक, तो पेट में मैं फिर यहां पर बना देता हूं, यहां था प्रोटीन, ध्यान रखना प्रोटीन। अब प्रोटीन जो है टूट गया, ठीक है, प्रोटियोज, प्रोटियोजेज में या और पेप्टोन्स में।
पेप्टोन्स में, ठीक है। ये जो फैट था, ध्यान रखना, दूसरा था ये फैट, ठीक, फैट का क्या हो गया, इमल्सिफिकेशन हो गया, इमल्सिफिकेशन हो गया, ठीक है। दो चीजें हो गई, पेट का प्रोटियोज और पेप्टोन्स में टूट गया, फैट का इमल्सिफिकेशन हो गया। अब चलो भाई यहां तक आया समझ में। इस चीज को ध्यान रखना, तीन प्रमुख चीजें हो गई, या दो ही कहना चाहिए। पहला हो गया हमारा प्रोटीन का काम और दूसरा हो गया हमारा फैट का। आया समझ में? इसीलिए बोला हूं इसको आप अपने कॉपी में लिखो और ब्लैंक यानी सफेद पेपर वाला कॉपी होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं, ठीक है। बच्चे जो होते हैं, जो नवजात होते हैं, जो इन्फेंट होते हैं, नवजात मतलब समझ रहे हो ना, हम और आप जब, जब जन्म लिए थे तो शुरू के जो हम कुछ महीनों को हम नवजात अवस्था कहेंगे, तो उस अवस्था में हमारे अंदर हमारे अंदर पेप्सिन नहीं बनता है, यानी कि ठीक है पेप्सिनोजिन नहीं रहता है। उस समय हमारे शरीर में रेनिन नामक एक एंजाइम पाया जाता है। तो जब नवजात अवस्था में थे हम, हम और आप दोनों जब अंगूठा चूसा करते थे, ठीक है, तो उस समय हमारे पास एक स्पेशल एंजाइम होता था जिसका नाम है रेनिन। क्या नाम है? रेनिन। अब ये जो रेनिन एंजाइम है ये बचपन में क्या करता था, जो भी हम दूध पीते थे मिल्क, तो दूध के प्रोटीन में एक विशेष प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है जिसको हम केसिन प्रोटीन कहते हैं। ध्यान रखना, जो दूध पीते हैं, जो फीडिंग से जो माता का दूध पीते हैं, तो माता के माँ के दूध में एक प्रोटीन है जिसका विशेष नाम है केसिन प्रोटीन। अब ध्यान रखिएगा, हमारे शरीर में ठीक उस समय पेप्सिनोजिन तो नहीं पाया जा रहा, पचेगा कैसे? तो उस समय ऐसा प्रोसेस था कि हमारे शरीर में रेनिन रहता है, तो रेनिन क्या करता है, इसके आपके केसिन प्रोटीन को कैल्शियम पैराकेसिनेट में बदल देता है। ध्यान रखना, कैल्शियम पैराकेसिनेट में बदल देता है। अब मैं इसका एग्जाम्पल बता रहा हूं, आप लोगों में से किन किन लोगों ने छोटे से बच्चे को खिलाया है, जल्दी से कमेंट करके बताएं। छोटे से बच्चे को, ठीक, दो मतलब चलने से पहली वाली अवस्था, फीडिंग वाले बच्चे को किन किन लोगों ने आप लोग में से छोटे से बच्चों को खिलाया है गोद में ऐसा करते करते, ठीक है, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। अब देखिएगा, कभी कभी क्या होता है, जब माता यानी मम्मी से उसने मान लो ठीक फीडिंग कर लिया बच्चे ने, अब फीडिंग कर लिया, उसको जब हम खिलाते हैं थोड़े देर बाद वो उल्टी कर देता है। क्या कर देता है? अक्सर ये ध्यान रखना, वो उल्टी करता है और उसका जो उल्टी रहता है थोड़ा दही टाइप का रहता है, ठीक है, दही टाइप का, जो कि आपके इधर लटकेगा या इधर गिरेगा, ठीक है, गिरा है कि नहीं गिरा है ध्यान रखना, वही कैल्शियम पैराकेसिनेट है, ठीक है। यानी बच्चे जो उल्टी करते हैं, ध्यान रखना, उल्टी तो उल्टी के रूप में जो दही नुमा संरचना दिखाई देता है, दही नुमा संरचना, दही नुमा ना, दही नहीं, दही नुमा संरचना, ठीक, वही कैल्शियम पैराकेसिनेट है। यानी कि वो जो दूध था अब फट के कैल्शियम पैराकेसिनेट यानी दही के रूप में आ गया था। आया समझ में ये चीज? ठीक है। अब इसको आप कभी नहीं भूलने वाले हो कि कैसिन प्रोटीन होता है और वही जो है कैल्शियम पैराकेसिनेट में टूट जाता है, जो कि बच्चे जो उल्टी करते हैं ना, ठीक है, वही उल्टी जो है दही के रूप में दिखाई देता है, वही कैल्शियम पैराकेसिनेट है। चलिए आइए, सब बहुत लोगों ने खिलाया है। अब देखते हैं, अब हम पहुंच जाते हैं छोटी आंत में।
चलो भाई, अब आप फिर से वहां पर लिखिए छोटी आंत, जो आप कॉपी लेके बैठे हो और जो नहीं लेके बैठे हो, ठीक है, वो देखो भाई आगे क्या होता है आपके साथ पता नहीं मुझको, ठीक है, क्योंकि मुझको पता है कि ये सारी चीज़ें अगर एक चीज़ एक बार में समझना है तो एक प्रॉपर वे में समझ पाओगे। अब देखिए मैं एक छोटा सा यहाँ पर छोटी आंत का आपका फोटो बना रहा हूँ, ये बड़ी आंत पहले बना लेता हूँ, चित्र बना रहा हूँ यहाँ पर, ये बड़ी आंत इस प्रकार से बड़ी आंत होता है ये, ठीक है, ये बड़ी आंत है, ध्यान रखना, ठीक है, ये ये बड़ी आंत, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा छोटी आंत जो इसके अंदर, ठीक है, ये क्या है, याद आया कुछ आप लोगों को? इसको मैं बना रहा हूं तो कुछ आप लोगों को याद आया? देखता हूं कि किसके दिमाग ना प्रति उत्पन्नमति है। दिस इज कॉल्ड पोटा, जो कमल सर जो बता रहे थे ना पोटा, यही वो पोटा है, ठीक है। ये क्या है भाई, ये जो छोटी आंत क्या है, यही जो है कमल सर का पोटा है, समझो, जो कमल सर पढ़ा रहे थे, ठीक है, आया समझ में कुछ, ठीक है, यही है वो छोटी आंत। अब ध्यान रखिएगा इस छोटी आंत में किस प्रकार से पाचन होता है। छोटी आंत का आकार कुछ इस प्रकार से होता है, ट जैसे, ठीक, तो ध्यान रखना इसका आकार क्या हो गया, ट। और इसके शुरू के हिस्से को हम क्या कहते हैं भाई, इसी को डिओडिनम के नाम से हम जानते हैं। ये हो गया डिओडिनम, ध्यान रखना, ठीक, डिओडिनम, ठीक है। अब बीच का हो गया हिस्सा, ये हो गया आपका, ठीक है, क्या कहते हैं हिंदी में, अब हिंदी में क्या इंग्लिश में जेजूनम, जेजूनम। और लास्ट का हिस्सा हो गया ये वाला हिस्सा जहां पर ये मिलता है, ये हो गया इलियम, इलियम। तो तीन हिस्से हो गए, ठीक, डेओडिनम, जेजूनम और इलियम। समझ में आ गया? हाँ, याद आ गया ना पोटा। चलिए अब आइए, अब ध्यान रखिएगा, जब भोजन पेट से, पेट में भी क्या होता है मैं बता रहा हूं, पेट में भी एक प्रकार की गति होता है, इस प्रकार से गति करके ना पूरा भोजन को मिला देता है, ठीक, पूरा भोजन जो है, ठीक, जठर रस वाले चीज में पूरा मिल जाता है। और जब मिल जाता है, ठीक है, मिलने के बाद जब छोटी आंत में बजाता है तो फिर उसका नामकरण होता है, ठीक है। अब वहां पर फिर नामकरण क्या होने वाला है, अब बोलस को हम क्या कहेंगे, ध्यान रखना, पहले था बोलस, याद रखो भाई, पहला था bolus, B O L U S, अब इसका नाम पड़ेगा chyme, C H Y M E, Hindi में आप इस प्रकार से लिख लेना काइम, काइम। अब उसी भोलज का, भोजन का नाम क्या पड़ेगा, काइम, ठीक, इस चीज को याद रखना ना, ठीक है। जो बोलस था अभी क्या बदल गया, काइम। जब पेट से जब भोजन जो है छोटी आंत में जाता है तो काइम के रूप में जाता है, किसके रूप में जाता है, काइम के। अब आ गया छोटी आंत में, तो छोटी आंत भी ना बहुत सारे ऐसे मोशन करके सारी चीजों को मिलाता है। अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, छोटी आंत में भी पेशीय संकुचन पाया जाता है, पेशीय मतलब वहां की जो मसल्स है, ठीक, वो कंट्रैक्शन करती है, कॉन्ट्रैक्शन करती है और इस प्रकार के सारी चीजों को मिलाती है। अब ध्यान रखिएगा, इससे क्या होता है कि भोजन अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, यही वह जगह है दोस्तों, ठीक है। अब मुझको इस डायग्राम को थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। कहाँ गया भाई, ठीक, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ कुछ चीजें काम नहीं कर रही है। ठीक, दया को बुलाना पड़ेगा। ये रहा, ठीक, मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ। ठीक है, अब थोड़ा पोटा को साइड में कर देता हूँ। ठीक, क्या बताना था मुझको? हाँ, साइड नहीं, नीचे करना पड़ेगा। ये रहा, ये ठीक है, पोटा आ गया नीचे। अब ध्यान रखिएगा, यहां पर मैंने बताया कि यहां पर दो अलग अलग ग्रंथि के, ठीक है, ये आपके enzymes यहां पर आके मिलते हैं। पहला मिलता है यकृत, ये देखो लीवर, यहां पर इस प्रकार से लीवर है, यहां पर अग्नाशय है इस प्रकार से, ठीक, पेनक्रियाज है इस प्रकार से अग्नाशय, ठीक है। अब ध्यान रखना, ये दोनों, पहले इसका पाइप यहां आएगा, दोनों ऐसे जुड़ेगा और ड्यूडिनम में आके गिरता है, ड्यूडिनम में। ध्यान रखिएगा, ये जो दोनों का पाइप है ये लीवर है, क्या भाई भूल मत जाना, लीवर, लीवर का मतलब होता है यकृत, ये है अग्नाशय, अग्नाशय, अग्नाशय का मतलब होता है पेनक्रियाज, पेनक्रियाज। इन दोनों का जूस है जो मिल के एक बार कहाँ गिरेगा, ड्यूडिनम में। अब ध्यान रखना, ड्यूडिनम में पाचन प्रारंभ होता है। अब समझो भाई क्या होता है, तो क्या क्या आएगा पहले ना देख, ध्यान रखना, यकृत से और अग्नाशय से जूस आता है। पहला हो गया यकृत से आ गया पित्त यानी बाइल, दूसरा आ गया अग्नाशय से अग्नाशयी रस, और तीसरा चूंकि आंत भी है तो आंत भी अपना रस का सिक्रेशन करता है, उसको हम इंटेस्टाइनल जूस कहते हैं। क्या कहते हैं? इंटेस्टाइनल जूस कहते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, आपके छोटे आंत में जो आवाज़ करता है गुड़गुड़ गुड़गुड़ जो आवाज़ है तो वो पेट में भी होता है, ठीक, ध्यान रखना, ठीक, छोटी आंत में भी आप ऐसा होता है थोड़ा कभी कभी आप उसके मोशन को फील करते होगे, ध्यान रखिएगा, कभी कभी आप अब अपने पेट में जब इस प्रकार का मोशन होता है उसको फील करते हो, ठीक है। चलिए रजनी हो गया, तो पित्त हो गया, अग्नाशयी रस हो गया, आंत रस। पित्त को बाइल कहते हैं, अग्नाशयी रस को हम पेनक्रियाटिक जूस कहेंगे और आंत रस को इंटेस्टाइनल जूस कहेंगे। अब जो तीनों जूस है सब एक साथ मिलके काम करेगा, ध्यान रखना। अब ये पूर्ण पाचक रस है, कंप्लीटली अब यहाँ पर पचाने वाला है, लेकिन दो स्टेप में पचाएगा। पहले जो है ये काम करेगा, फिर ये लास्ट में आंत रस काम करता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब जो है अग्नाशय से, ठीक है, सबसे पहले मैं अग्नाशय की बात कर लेता हूं। अग्नाशय में बहुत सारे अलग अलग हार्मोन्स है, ठीक, वो हार्मोन्स आते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, ये अग्नाशय रस है, पेनक्रियाटिक जूस, पेनक्रियाटिक जूस। ये जो पेनक्रियाटिक जूस है ये निकाला था सबसे पहले ट्रिप्सिनोजिन, दूसरा नाम है काइमोट्रिप्सिनोजिन, ठीक है, तीसरा नाम है कार्बोक्सीपेप्टिडाज, ठीक, पेनक्रियाटिक लाइपेज, ध्यान रखना लाइपेज, ये लाइपेज यहां भी है, यहां पर नाम याद रखना, पेनक्रियाटिक लाइपेज यानी अग्नाशयी लाइपेज। और एक लाइपेज निकला था कहां पर भाई, ध्यान रखिएगा कहां पर, जठर में, इसलिए उसको जठर लाइपेज कहते हैं। नाम अदल, काम वही है, फैट पे ही काम करेगा। लाइपेज का काम केवल फैट को तोड़ना है, फैट को और कोई नहीं तोड़ पाता है, आप और हम भी नहीं तोड़ पाएंगे, ठीक है। उसके बाद है न्यूक्लियस, इसका ज़्यादा ध्यान नहीं देखना। उसके बाद एमाइलेज, ये एमाइलेज यहाँ पर भी मिल रहा है और ये एमाइलेज हमारे मुख में भी मिला था एक, ठीक है, ध्यान रखिए, मैंने बताया था ना एमाइलेज जिसको टाइलिन करते हैं वो यहाँ पर भी है। ठीक है, अब यहाँ पर जो काम की चीज़ें हैं उसको मैं बताते हुए चलता हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट काम का आपका ये है, ठीक, ट्रिप्सिनोजिन और कार्बोस कार्बोक्स अरे काइमोट्रिप्सिनोजिन, साथ ही साथ ये लाइपेज और ये जिसको मैंने सर्कल किया है वही काम का चीज़ है। ठीक है सर, भोजन के बाद नींद क्यों आती है? क्योंकि भोजन को पचाने के लिए ध्यान रखिएगा उस जगह को थोड़ा सा गर्म करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? गर्म। और हमारे ब्लड, जो शरीर का ब्लड है, ठीक है, वहीं पर आके रुकता है। तो हमारे जो सिर जो कि सबसे ऊपरी तल है, तो वहां पर ब्लड की कमी हो जाती है, इसलिए हमको थोड़ा सा ऐसा ऐसा फील होता है, नींद आता है। ठीक है, आया समझ में? जिसको समझ नहीं आ रहा है खुद को नारकोटिक्स टेस्ट करे। ठीक है, है ना भूपेंद्र जी। आइए यहां तक समझ में आया। यहां पर आप क्या क्या नाम याद रखिएगा, ठीक है, रिपीट करना पड़ेगा, इसके बावजूद भी इसको पढ़ना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, trypsinogen, chymotrypsinogen, carboxypeptidase, pancreatic lipase, nuclease और एमाइलेज। लेकिन जो गोल किया हूं ये याद रखिएगा, ट्रिप्सिनोजिन, काइपी, काइमोट्रिप्सिनोजिन, लाइपेज और एमाइलेज। अब इसका फंक्शन ध्यान रखिएगा, एक्चुअली में ये निष्क्रिय अवस्था में इनएक्टिव है। क्या है भाई? ये इनएक्टिव। ये कब एक्टिव होता है ये भी बता देता हूं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये तब एक्टिव होता है जब आंत रस का एक विशेष रस आता है। ध्यान रखिएगा, कहां गया भाई? ठीक, ये देखिएगा, अब मैं आपको ये बता रहा हूं, यहां से चालू करते हैं इस स्लाइड में। जो ट्रिप्सिनोजिन था जिसको अभी आपने देखा था, ठीक है, तो ये निष्क्रिय जो ट्रिप्सिनोजिन है ये आंत रस का एक विशेष प्रकार का हार्मोन्स है, वो निकलता है इंडोकाइनेज। ध्यान रखिएगा, हिंदी में भी लिख देता हूं, इंडोकाइनेज। इसलिए मैं बोला हूं, ठीक है, फ्लो चार्ट बनाना है। फ्लो चार्ट नहीं बनाओगे तो एक साथ वो एक सीक्वेंस में नहीं दिखेगा, सीक्वेंस में नहीं दिखेगा तो गली में भटक जाओगे, जाना कहीं और कहीं और पहुंच जाओगे। ठीक है, किसका हिंदी नाम? हाँ, हिंदी नाम यही है ना, ट्रिप्सिन का, ट्रिप्सिन ही लिखते हैं। ठीक है, अब अगर आपको लिखना है तो ऐसे ही लिखेंगे, ट्रिप्सिन। ठीक, ध्यान रखिएगा, काइमोट्रिप्सिन है तो इसको हम ऐसे ही लिखेंगे, काइमोट्रिप्सिन। ध्यान रखिएगा, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन इसी प्रकार से लिखते हैं। कार्बोक्सी पेप्टिडाज तो ऐसे लिखेंगे, कार्बोक्सी पेप्टिडाज, पेप्टिडाज। ठीक है, इसी प्रकार से लिखेंगे। लाइपेज है तो इसको भी हम इसी प्रकार से लिखेंगे, लाइपेज, एमाइलेज, एमाइलेज। चलिए आपकी भी शिकायत दूर हो गई, इसी प्रकार से किताबों में भी लिखा गया है। ठीक है, चलिए अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये जो सबसे पहले इसमें से जो अभी मैंने पीछे बताया ना, इतने सारे हार्मोन्स में से जो कि निष्क्रिय सबसे पहले जागता है ट्रिप्सिनोजिन। ठीक है, कौन जागता है? ट्रिप्सिनोजिन। सबसे पहले ध्यान रखिएगा, ये ट्रिप्सिनोजिन आंत से निकलने वाले इंडोकाइनेज, ध्यान रखिएगा, इंडोकाइनेज, काइनेज, इंडोकाइनेज एक हार्मोन या एक पाचक रस की मदद से ये ट्रिप्सिन से ट्रिप्सिन, सॉरी आपके ट्रिप्सिनोजिन से ट्रिप्सिन में बदल जाता है। ये क्या बदल गया भाई? ये ट्रिप्सिन है, ध्यान रखिएगा, ट्रिप्सिन में बदल जाता है। फिर से मैं आराम से आता हूँ पीछे पलट के, अग्नाशय में पहुंचे हैं, मतलब छोटी आंत में सारा चीज़ यही होना है। सबसे पहले हम ले रहे हैं अग्नाशय को। अग्नाशय के बहुत सारे जूस है, जिसमें से एक ट्रिप्सिन है, एक काइमोट्रिप्सिन है, एक लाइपेज है, एक आपका एमाइलेज है। इसमें सबसे पहले ध्यान रखिएगा, सबसे पहले एक्टिवेट होता है ट्रिप्सिनोजिन, और वो भी आंत के रस से निकलने वाले इंडोकाइनेज की मदद से। किसकी मदद से? इंडोकाइनेज की मदद से। तो ये जो ट्रिप्सिनोजिन है ये कन्वर्ट होकर ट्रिप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है। अब ये जो ट्रिप्सिन जो है सबको जाके उठाएगा, चलो भाई उठो उठो करके नहीं होता है, अगर एक बच्चे को घर में उठा दो तो बाकी सारे बच्चों को उठा देता है। उसी प्रकार से ध्यान रखिएगा, ठीक है। science सब्जेक्ट में यही फायदा है कि इसमें देवनागरी लिखना पड़ सकता है, बिल्कुल सही रजनी, ठीक, ध्यान रखिएगा। अब जो ये ट्रिप्सिन जो है वो बच्चा है, ठीक, जो बाकी बच्चों को उठा देता है, तुम क्यों सो हो, सोए हो, तुम भी जागो। तो ध्यान रखिएगा, अग्नाशयी रस के एंजाइम को ये सक्रिय करता है ये ट्रिप्सिन। अब जाता है जितना भी पेनक्रियाटिक जूस है, ठीक है, काइमोट्रिप्सिन को एक्टिवेट कर देता है, कार्बोक्सीपेप्टिडाज को एक्टिवेट कर देता है, पेनक्रियाटिक लाइपोज को एक्टिवेट कर देता है, न्यूक्लियेजेस के साथ साथ एमाइलेज को भी एक्टिवेट कर देता है। तो अब ये निष्क्रिय से क्या हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अब एक्टिव हो जाएगा। अब जो है सारे रस जो है एक्टिवेट हो जाते हैं। अब आइए काम क्या करता है, पचाता क्या है। अब इस चीज को फिर से यहाँ पर फ्लो चार्ट की मदद से आपको देखना है, समझना है। तो सबसे पहले ये देखो कि अब यहाँ पर, ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, अब साइड से आता है आपके यकृत से बाइल जूस। अब उसको समझते हैं, पहले दोनों को एक साथ मिला देते हैं ना, ठीक, पहले दोनों मिल के आता है तो दोनों को मिला देते हैं। अब मिलाते हैं हम क्या, ठीक, आपके ड्यूडिनम यानी कि ग्रहणी में आता है बाइल यानी पित्त रस आता है। और पित्त रस में क्या पाया जाता है, पित्त वर्णक पाया जाता है, जिसको हम बाइल पिगमेंट भी कहते हैं, बाइल पिगमेंट कहते हैं, ठीक है। पित्त लवण पाया जाता है जिसको हम बाइल सॉल्ट कहते हैं, ध्यान रखना, बाइल सॉल्ट कहते हैं। कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, फास्फोलिपिड पाया जाता है, लेकिन इसमें कोई एंजाइम नहीं होता, इसको हम पहले ही देख चुके हैं, ठीक है। तो इतने सारे चीजें हैं इसमें पित्त में। अब समझिएगा कि पित्त में आपको ये जो बाइल पिगमेंट है ये दो प्रकार के होते हैं, यहां से एग्जाम में पूछा जाता है। पहला को कहते हैं बिलीरुबिन, बिलू बिलीरुबिन, और दूसरा को कहते हैं बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन, ठीक है। अब ध्यान रखना इसका कलर पीला होता है, ठीक, क्या होता है, पीला। और इसी की वजह से ध्यान रखना जो मल है, जो स्टूल है, जो लेट्रिन या पैखाना जिसको आप बोलते हो, उसका कलर पीला होता है। और इसी की वजह से कभी-कभी आपके जो पेशाब होता है, यूरिन होता है, उसका भी कलर इसी के वजह से पीला हो जाता है। ये पित्त वर्णक है जो लीवर, ध्यान रखना लीवर ठीक से काम नहीं होता करता है तो आप ध्यान देखो क्या होता है, पेशाब जो है पीला जाता है। तो ये बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन जो है एक प्रकार का पिगमेंट है, पीला कलर होने के वजह से स्टूल के साथ साथ ठीक कभी-कभी जो यूरिन होता है उसके कलर को भी ये पीला कर देता है। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, बाकी चीजों को इसमें से अब नहीं देखना है, ये हो गया। अब हम ये जो पित्त है, पित्त का काम देख लेते हैं। पित्त का काम जैसे कि मैंने पहले बताया था कि ये केवल केवल क्या करता है, वसा का इमल्सिफिकेशन करता है, उसको छोटे छोटे कण में तोड़ देता है। साथ ही साथ लाइपेज एंजाइम को ये सक्रिय कर देता है। लाइपेज जो अभी कहां निकला था, यहां पर, ठीक, ध्यान रखिएगा यहां पर, ठीक, कहां पर, ये वाला, तो ये जो लाइपेज है इसको एक्टिवेट कर देता है। और मैं आपको थोड़ा सा एक ट्रिक बता दे रहा हूं छोटा सा, आप ना अग्नाशय से केवल तीन हार्मोन्स को याद रखना, लेट को, एल ए टी, यही तीनों काम के हैं, ठीक। एल से लाइपेज ध्यान रखिएगा, लाइपेज, ठीक, ए से एमाइलेज, एमाइलेज और टी से ट्रिप्सिनोजिन, ट्रिप्सिनोजिन, ठीक, इसी को याद रखिएगा, लेट हार्मोन्स। आया समझ में? अब आगे बढ़ते हैं हम यहाँ, ठीक है, फ्लो चार्ट बनाते चलो, नहीं तो फिर ना उड़ेगा, ठीक, पचाना जरूरी है। अब ध्यान रखिएगा, ये जो है ठीक छोटे छोटे तो, टुकड़े में तोड़ दिया। अब जो काइम है, अभी काइम बना है ना, काइम में अभी भी आपके पास क्या क्या चीज बच गया है भाई? अभी आपको हमने बताया था कि पेट में, पेट में क्या हुआ था, जो काइम था वो प्रोटीन के रूप में था, ठीक, कुछ जो था पेप्टोन्स में टूट गया था और कुछ तो जो था वो प्रोटियोज में टूटा था, ये बचा हुआ है। समझ में आया? ठीक, ये हो चुका है, ठीक, यानी पित्त के वजह से वसा का इमल्सिफिकेशन हो गया, छोटे छोटे कण में टूट गए, लाइपेज को एक्टिवेट कर दिया। अब जो भोजन जो काइम में था, यानी कि जो पेट से छोटी आंत में गया था, ठीक है, यहाँ पर प्रोटीन अभी भी बचा है, पेप्टोन्स अभी भी बचा है और प्रोटियोज अभी भी बचा है। अब इसका हम पाचन करते हैं, ठीक, आगे यहाँ पर। अब उसी काइम में जो पेट में, ध्यान रखना मैंने बताया था पेट में क्या होता है, पेट में होता है पेप्सिनोजिन। पेप्सिनोजिन HCl की उपस्थिति उपस्थिति में पेप्सिन में बदल जाता है और पेप्सिन प्रोटीन को तोड़ के प्रोटियोज और पेप्टोन्स में तोड़ देता है, ठीक है। अब वो तीनों चीज है, यानी कि पूरी तरीके से ना तो प्रोटीन टूटा है, ना तो पेप्टोन्स टूटा है, ना तो प्रोटियोजेस टूटा है, यानी काइम में उपस्थित ये तीनों चीज। अब आंत रस ध्यान रखना, ट्रिप्सिन है, देखो यहाँ ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, साथ ही साथ कार्बोक्सी पेप्टिडाज, तीनों की मदद से अब ये जो है डाईपेप्टाइड में टूट जाता है। हिंदी में भी आपको इसी प्रकार लिखना है, डाई पेप्टाइड। ज़्यादा रियायत नहीं है हिंदी वालों को science में भी, ध्यान रखिएगा, ठीक, ज़्यादा रियायत नहीं है। तो अब जो ये प्रोटीन है, जो पेप्टोन्स है, प्रोटियोज है, ये डाईपेप्टाइड में टूट जाते हैं, यानी प्रोटीन के दो अणु, ठीक है, ध्यान रखना, ये प्रोटीन का एक अणु तो ये प्रोटीन का एक अणु, इस प्रकार से दो दो करके ये टूट जाते हैं, जिस प्रकार माल्टोज टूटा था, ठीक, माल्टोज बना था। अब ये हो गया ट्रिप्सिन का, ट्रिप्सिन डाईपेप्टाइड में हो गया, लेकिन अभी भी ये सबसे सरल नहीं है, डाई है, डाई, जब तक ये मोनो नहीं होगा, सिंगल नहीं होगा, तब तक ये इसको शरीर जो है एब्जॉर्ब नहीं करेगा। अब इसको याद रखना डाईपेप्टाइड को, ठीक है, इसका उत्पाद प्रोटीन का अब क्या बन गया, डाईपेप्टाइड। अब आ जाइए, जो कुछ पहले पॉलीसेकेराइड था, जो स्टार्च था, अब कुछ जो पहले और बचा था ना पॉलीसेकेराइड, ये एमाइलेज के मदद से फिर डाइसेकेराइड में बदल जाता है, यानी फिर ग्लूकोज के दो दो अणु में बदल गया। अभी भी बहुत सारे, केवल कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ हुआ था, मुख में 30%, और जो 70% ध्यान रखना, जो 70% जो कार्बोहाइड्रेट था, कार्ब था, जिसको हम पॉलीसेकेराइड कहते हैं, जिसको पॉलीसेकेराइड कहते हैं या कहें स्टार्च भी कहते हैं, क्या कहते हैं, स्टार्च। अब उस 70% का पाचन छोटी आंत में होता है एमाइलेज की मदद से। लार में भी एमाइलेज काम कर रहा था और छोटी आंत में भी एमाइलेज काम कर रहा है। अब यहां भी है डाइसेकेराइड, देखो दो तो ग्लूकोज का अणु, ये भी दो, ये भी दो, यानी यहां पर भी दो दो है, ये भी एक एक करना है, एक एक करके बता रहा हूं ना, स्टेप बाय स्टेप। अब ध्यान रखना, अब बच गया वसा हमारा, तीसरा चीज, तीन ही चीज को मैं बताया था, कंफ्यूज नहीं होना है। एक मैंने बताया था प्रोटीन, दूसरे बताया था कार्बोहाइड्रेट, तीसरे बताया था वसा। अब जो वसा बचा है, जो फैट बचा है, इस पे फिर लाइपेज ही काम करेगा। पेट में भी लाइपेज काम कर रहा था, अब जो है ये फैट क्या करता है, इसको डाइग्लिसराइड में बदल देता है, ठीक है। फिर लाइपेज काम करता है, फिर इसको मोनोग्लिसराइड में बदल देता है, ठीक। तो ये सेकंड स्टेप में अभी यहीं तक करता है, ध्यान रखना। तो इस प्रकार वसा का पाचन कहां पर होता है, तो वसा का पाचन छोटी आंत में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। यानी कि वसा जो है लाइपेज की उपस्थिति में डाइग्लिसराइड, ठीक है, और डाइग्लिसराइड के बाद मोनोग्लिसराइड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब बच गया, देखिए मोनोग्लिसराइड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। प्रोटीन बचा हुआ है, ग्लूकोज बचा हुआ है। अब हम इसको आगे तोड़ते हैं, ठीक। अब देखो यहाँ पर अब है आंत रस आता है, आंत रस, ठीक है, आंत रस आता है, ध्यान रखना आपका जो आंत है, आंत रस के एंजाइम जो है ये अभिक्रिया करते हैं और अंतिम रूप से पचित कर अवशोषण के योग्य बनाते हैं, ठीक है। अब ये लास्ट है हमारा इसमें का। अब समझो इसको, ठीक। देखो प्रोटीन जो था, समझो इसको, प्रोटीन जो था अब टूट के क्या बन गया, डाइपेप्टाइड, यानी कि ये प्रोटीन और ये प्रोटीन, ठीक है। ये जो था हमारा कार्बोहाइड्रेट, कार्ब, ठीक है, जो कि माल्टोज बन गया, माल्टोज मतलब ग्लूकोज के दो अणु, देखो दो दो बन गया, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास लैक्टोज भी है, ठीक, सुक्रेज भी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद डाई और मोनोग्लिसराइड भी है, यानी फैट, ये फैट है आपका, ठीक है, और ध्यान रखिए कार्बोहाइड्रेट के ये तीन रूप हैं, ये कार्बोहाइड्रेट के तीन रूप हैं, समझिएगा इस चीज़ को। कार्बोहाइड्रेट के तीन रूप है ये, माल्टोज, लैक्टोज, सुक्रेज, और ये फैट का है आपका डाइग्लिसराइड और मोनोग्लिसराइड जो पहले भी था। अब जाके यहाँ पर सारा हार्मोन्स, जो यहाँ पर नामकरण आप समझिएगा, जो हार्मोन जिस चीज़ को पचाता है उसी के नाम से उसका हार्मोन का नाम है, अलग नाम नहीं है यहाँ पर। जैसे कि जो डाइपेप्टाइड को पचा रहा है उसका नाम ही है डाइपेप्टाइडेज हार्मोन्स। अब ये डाइपेप्टाइड को एमिनो अम्ल में बदल देता है, यानी एमिनो एसिड में, एमिनो एसिड में बदल देता है। और एमिनो एसिड जो है प्रोटीन का सबसे सरल रूप है। अब इसको हमारी छोटी आंत, हमारा शरीर जो है एब्जॉर्ब कर सकता है। आया समझ में? ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा, इसका अवशोषण हो जाएगा। अब देखिएगा जो माल्टोज था जिसमें दो ग्लूकोज थे, अब दो को भी अलग अलग करना है तो माल्टेज आता है, इन दोनों को भी बिछाड़ देता है, दोनों दोस्तों को बिछाड़ देता है, यानी कि ग्लूकोज एक अलग हो गया, इधर ग्लूकोज अलग हो गया। अब ये भी सिंगल हो गया, एक ग्लूकोज ये, अब ये ग्लूकोज, अब इसको भी हमारा शरीर एब्जॉर्ब कर लेता है। ये लास्ट चरण चल रहा है, ठीक है। अब आ गया लैक्टोज, जो दूध पीते हैं तो उसका जो आपका लास्ट रूप है उसका, तो लैक्टेज की उपस्थिति में ये ग्लूकोज और ग्लैक्टोज में कन्वर्ट हो जाता है, और इन दोनों को भी हमारा शरीर क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद आ गया सुक्रोज, ठीक है, सुक्रेज को काम करता है सुक्रेज, और ये जो है ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदल देता है। अब ध्यान रखिएगा अंतिम रूप से जो वसा है जो बाद में बना था डाइग्लिसराइड और मोनोग्लिसराइड, ये लाइपेज की उपस्थिति में वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल जाता है। फैटी एसिड, ध्यान रखिएगा, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट होता है। आया समझ में? तो अगर कभी भी पूछेगा फैट का अंतिम रूपांतरण किसमें होता है, तो फैट का अंतिम रूपांतरण वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में होता है। तो अभी आप जिस चीज को देख रहे हो यहाँ पर, ये जो सारा चीज है ये सबसे सरल है, ठीक है। अब ये जो चीजें होती है आपके ड्यूडिनम में ही हो रहा है, पहले वाले भाग में। आया समझ में? अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक क्लियर है मामला? ठीक है, यहाँ तक क्लियर है तो आगे करके बताइए। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़े, अब आगे बढ़ते हुए देखिएगा, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, अब बड़ी आंत में आ जाते हैं, सीधा सा बड़ी आंत में। छोटी आंत के, हाँ देखिएगा, छोटी आंत के जो जेजुनम का हिस्सा है, ठीक है, और ये जो इलियम में ध्यान रखिएगा, ये अवशोषण योग हो जाता है और अवशोषण करता है, ठीक। इलियम का काम जो है भैया, ठीक ध्यान रखिएगा, वहाँ पर पाचन नहीं होता है, वहाँ पर एक स्ट्रक्चर पाया जाता है विलाई, छोटे छोटे अंकुर पाए जाते हैं और वो एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। ध्यान रखिएगा, विलाई नामक एक संरचना पाया जाता है, ध्यान रखिएगा विलाई, और विलाई का काम, काम क्या है, वो एब्जॉर्ब करने का काम करता है। अब समझिएगा इस चीज़ को। और जो अपचित भोज्य पदार्थ होते हैं उसको डिफेक्शन के माध्यम से, ठीक है, हम बाहर निकाल देते हैं, बड़ी आंत में चल जाता है। अब ध्यान रखिएगा, ये जो है, ठीक है, भोजन यहाँ आया छोटी आंत से, तो इस हिस्से को हम क्या कहते हैं, इस हिस्से को हम सीकम कहते हैं। ये देखो caecum, C E C U M, ठीक है, यानी कि इसी हिस्से को हम क्या कहेंगे, हिंदी में आप ध्यान रखना, हिंदी में थोड़ा हाथ तंग है। अब ये है कोलोन, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये भी कोलोन है, ये भी कोलोन है, ये भी कोलोन है, इसको हम एसेंडिंग कोलोन कहते हैं, ठीक है, यानी कि जो ऊपर की ओर जाता है ये एसेंडिंग कोलोन, ये ट्रांसवर्स कोलोन, ये डिसेंडिंग कोलोन, तो ये कोलोन है, ठीक, ध्यान रखिएगा, कोलोन का हिस्सा, colon, C O L O N, ठीक है। और लास्ट का ये जो हिस्सा है, ठीक है, जहां पर, ठीक है, मल जो है इकट्ठा होता है, इसको कहते हैं रेक्टम, ठीक है। और रेक्टम एक्टिवेट हो गया तो बाहर निकल गया सब सामान, समझो। अब समझिए एक विशेष चीज है इस सीकम में, इस सीकम में कुछ सहजीवी जीव पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, सहजीवी, सहजीवी मतलब सिम्बायोटिक, सहजीवी, सहजीवी बैक्टीरिया, कुछ सहजीवी बैक्टीरिया पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, सहजीवी बैक्टीरिया। तो आपसे प्रश्न ये पूछेगा कि हमारे आंत के किस हिस्से में या बड़ी आंत के किस हिस्से में, ठीक है, पाया जाता है, तो बड़ी आंत के आपके कोलोन वाले हिस्से में सहजीवी बैक्टीरिया पाए जाते हैं। इन बैक्टीरिया, ये सहजीवी है मतलब हम भी जी रहे हैं और वो भी जी रहे हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। ये क्या करते हैं, ये सेल्यूलोज का पाचन करते हैं, ध्यान रखना, सेल्यूलोज का। आपने जब भाजी खाते हो, समझ लो भाजी छत्तीसगढ़ में बहुत चलता है ना, ठीक है, भाजी का कलर क्या है, हरा। और जब ये निकलता भी है तो इसका कलर हरा, यानी हरा चीज़ का पाचन हमारे अंदर नहीं हो सकता, समझ में आ रहा है ना। खाने में भी हरा है और जाने में भी हरा है, ठीक है, यानी कि हरियाली को आप मिटा नहीं सकते, हमारे शरीर में ऐसा कुछ भी नहीं है जो उस हरियाली को पचा ले, यानी क्लोरोफिल को पचा ले, ठीक है। सेल्यूलोज का कुछ स्तर पे पाचन होता है इस सिम्बायोटिक के वजह से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आया समझ में, ऋषभ सर भी आए हैं अभी, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, अब ध्यान रखिएगा बड़ी आंत में क्या होता है। बड़ी आंत में जल का अवशोषण होता है। देखिए छोटी आंत में मैं बता चुका हूं, छोटी आंत के आंत के जेजुनम और इलियम में अवशोषण होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहां पर विलाई पाया जाता है, विलाई, विलाई, ठीक, ध्यान रखिएगा, villi, V I double L A I, villi है क्या? विलाई कुछ जो है इस प्रकार की संरचना है, ध्यान रखना, इस प्रकार की ऐसे ऐसे संरचना, उंगली नुमा ऐसे निकला, ये आंत की सतह है, ये जैसे हम आंत का है, तो ये ऊपर भी निकला है, इस प्रकार नीचे भी निकला है। अब यही सरफेस जो क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है सारे न्यूट्रिएंट्स को, क्या कर लेता है, सारे न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। लेकिन बड़ी आंत का और कुछ काम है भाई, बड़ी आंत क्या करता है, जल, खनिज, देखो थोड़ा खनिज यहाँ गलत हो गया, मिनरल्स, ठीक है, औषध मतलब मेडिसिन का अवशोषण करता है, और जो अपचित पदार्थ है उसको फीटस के रूप में क्या करता है, बाहर निकाल देता है, ठीक है। अब जो पूछ रहे थे अपेंडिक्स क्या होता है, तो यही है वो अपेंडिक्स है दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखना, ये वो अपेंडिक्स है जो हम जब कभी भी पहले क्या करते थे, पत्ते बहुत खाते थे, ठीक है, तो उस समय ये डेवलप्ड था, लेकिन जब मानव ने पत्ते को खाना छोड़ दिया तो उसको सेल्यूलोज को पाचन करने की आवश्यकता नहीं थी, यहीं पर पहले सेल्यूलोज का पाचन होता था, ध्यान रखना।
सेल्यूलोज का पाचन होता था। ये एक वेस्टेज ऑर्गन है, ध्यान रखिएगा, वेस्टेजियस ऑर्गन है, यानी कि ये एक अवशोषी अंग है, अवशेषी, सॉरी अवशोषी नहीं, अवशेषी अंग है। ये अब काम नहीं करता है। हमारे शरीर में और कौन-कौन से अंग अवशेषी हैं? हमारे आंख के साइड में देखिएगा, अंदर की ओर एक छोटा सा, ठीक, छोटा सा आपको वहाँ पर मांस दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। पहले कभी वो झिल्ली हुआ करता, जिस प्रकार छिपकली क्या करता है, ठीक है, टेट का वो क्या करता है, अपने आँख में एक प्रकार से ऐसा करके ऐसा कर लेगा, यानी कि ठीक आँख खुला है लेकिन आँख के ऊपर एक परत ऐसे होकर आ जाता है, आंख खुला ही रहेगा। उसी प्रकार मानव भी पहले वही होता था, आंख में एक छोटा सा यहाँ झिल्ली दिख रहा है ना किनारे में कुछ आपको गोल गोल टाइप का, वो भी वेस्टेज ऑर्गन है। हमारा भी पूछ हुआ करता था, ठीक। मानव जो है बंदरों की संतान नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है, एप ओरेंगोटेन वाले ग्रुप से आता है, चिंपांजी वाले ग्रुप से आता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब ध्यान रखिएगा, चूंकि ये वेस्टेज ऑर्गन है, कभी-कभी फूड पार्टिकल क्या है, भोजन के अंग इसमें घुस जाते हैं। अब जब घुस जाएंगे तो यहाँ पाचक रस तो है नहीं भाई, या तो इसको निकाल दो, ठीक है, पहला चीज। अब यहाँ घुस गया तो यहाँ पर कोई भी पाचक रस नहीं है, तो ये सड़ने लग जाते हैं और यहाँ पर सड़ते हैं और सड़ने के कारण यहाँ पस बन जाता है। अगर वो पस, अगर वो म्यूकस फट गया तो पूरा जो टॉक्सिक, टॉक्सिक यानी जहरीला मटेरियल है पूरे पेट में फैल जाएगा और व्यक्ति की विषाक्तता के कारण मृत्यु हो जाएगी। इसलिए जब कभी भी ऐसा चीज होता है तो इस चीज को काट के निकाल देते हैं। इसी का नाम है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ध्यान रखिएगा, यही वो अपेंडिक्स है। अगर इस प्रकार की समस्या होती है तो इसको काट के निकाल देते हैं। चलिए, तो ये हो गया हमारा पाचन। अब जो है पाचित पदार्थ जो है हमारे एक एक कोशिका में जाता है, कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में पहुंचता है और वहां पर से वो एनर्जी रिलीज करता है। वहां पर होता है, ध्यान रखिएगा, दो प्रकार का चीज श्वसन, एक होता है प्रकाशीय श्वसन, एक होता है अप्रकाशीय श्वसन, ठीक है, जिसको हम बाद में पढ़ेंगे। तो यहां तक हमारा, ठीक, ये चैप्टर हमारा कंप्लीट है। ये चैप्टर का मतलब पाचन कंप्लीट है और आप लोगों ने बहुत बढ़िया साथ निभाया है, ठीक है, आराम से बैठ के पढ़े हैं। आज मैं अपने कल वाले मोड पे नहीं था, पांच गियर नहीं लगाया हूँ, चार गियर में ही चला हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ये क्लास समझ में आया होगा तो आप कमेंट करके मुझको बताएं कि यस सर हमको ये चीज़ें समझ में आ गई। और जिन चीज़ों को मैंने बोला है ना, फ्लो चार्ट के रूप में आपको होना है, फ्लो चार्ट बनाना है, उसको करो। हाँ दीपांजलि, पाचन बहुत सिंपल है, मतलब लंबा प्रोसेस है, अगर आप जान लो तो काम की चीज़ को जानो, बाकी चीज़ को आप ना, ठीक है, आप गोल लगा के रखो, इसको मुझको जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब ये एनसीईआरटी बेस्ड है, अब मैंने एक एक चीज़ को उसके सबसे सरल तरीके से तोड़ दिया। कल कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे, तो कल पढ़ेंगे हम रिप्रोडक्शन, ध्यान रखिएगा, कल हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन। समझ में, समझ में आया? तो कल पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन। आपको समझ में आया? बढ़िया है, तो कमेंट करके जल्दी जल्दी बताइए भाई ये सारी चीज़ों को।
Rajni sir thank you sir, बहुत अच्छा लगा। चलो भाई हमको भी अच्छा लगा। कल का क्लास होगा रिप्रोडक्शन यानी कि प्रजनन, ठीक है। कल भी पढ़ के आना, इतना आसान नहीं है, ठीक। जो जैसे इतना मतलब ये आसान नहीं था, ठीक। जिस प्रकार अभी आप जल अपघटन की क्रिया को एक बार बताऊं सर संजू, देखो जल अपघटन क्या होता है, हाइड्रोलिटिक चीज क्या है या हाइड्रोलिसिस किसको कहते हैं। जल की उपस्थिति में अगर किसी भी पदार्थ को टूटता है उसी को जल अपघटन कहते हैं, ठीक। ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ पर एक चीज को बताया था, ठीक, जल अपघटन को कहीं एक जगह एच टू ओ में लाया हूँ, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक। जल अपघटन वही होता है, ठीक है, जब किसी भी रासायनिक चीज पे, ठीक है, अगर जल आता है और जल के कारण वो अपघटित हो जाता है तो उसी को जल अपघटन प्रोसेस कहते हैं, हाइड्रोलिसिस कहते हैं। जैसे कि आयन, आयन मतलब किसी चीज को, जैसे नमक को हम जल में घोलते हैं, ठीक है, तो उसमें सोडियम भी होते हैं, क्लोराइड भी होते हैं, तो एन ए और C L, N A plus C L minus अलग अलग हो जाते हैं। ये तब होते हैं जब हम उसमें करंट पास करते हैं, ध्यान रखना, करंट पास करेंगे तो उसमें चीज़ें जो है, ठीक है, करंट में भी प्लस माइनस होता है, तो ये सारी चीज़ें दोनों अलग अलग जगह चली जाती है। उसको हम केमिस्ट्री में पढ़ेंगे, केमिस्ट्री मैं ही पढ़ाने वाला हूँ। फिजिक्स जो है वो पढ़ाएंगे हमारे सर, ध्यान रखिएगा, केमिस्ट्री में ही पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। कृष्णा सर ये science समझ में नहीं आता था, अब अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है, चलिए पढ़िए, बढ़िया, ठीक। प्रीति काफ़ी कुछ समझ में आ गया, काफ़ी कुछ आया है, बाकी चीज़ को एक बार रिवाइज करना, जो पीडीएफ जाएगा उसके माध्यम से पढ़ लेना। स्वाति ऐसे ही स्पीड में पढ़ाइएगा, आप बैठे रहिए, मैं ऐसे ही स्पीड में पढ़ाऊंगा, ठीक है, समझ में आ रहा है तो ठीक है भाई, पढ़ाना हमारा काम, पढ़ना आपका काम। संजू यार फिर वो रिपीट हो जाएगा, पाचन की पांच अवस्थाओं के एक बार फिर से सटीक में समझाएं, ठीक है। आपने पहले भोजन किया, अंतःग्रहण, ठीक है, फिर भोजन जो पेट में आया, ठीक, जिसको हम मतलब दूसरा काम होता है पाचन। पाचन के बाद क्या होता है, पाचन के बाद जब पच गया तो पाचन के बाद होता है अवशोषण, यानी एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है। एब्जॉर्प्शन के बाद क्या होता है, तो एब्जॉर्प्शन के बाद जब सही चीज़ जो आपके रस चीज़ है, जो बेसिक चीज़ है जिनको हमने पचा के बहुत अच्छे से रखा है, ठीक, जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो चले जाते हैं कोशिकाओं में और उसको वहाँ स्वांगीकरण होता है, और जो बाकी चीज़ें हैं वो मल द्वार द्वारा बाहर। चलिए तो फिर हम इस क्लास को यहीं कंप्लीट करते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस संख्या में यहाँ पर, ठीक है, आपने इस क्लास को अटेंड किया और आपको चीज़ें समझ में आई। कल आपको पढ़ना है रिप्रोडक्शन, तो ध्यान रखिएगा रिप्रोडक्शन पढ़ने के लिए आपको बहुत अच्छे से पढ़ के आना होगा, तो नहीं तो फिर वहाँ फंसोगे, ठीक। तो ध्यान रखिएगा रिप्रोडक्शन कल का क्लास है, रिप्रोडक्शन पढ़ के आइएगा। चलिए इस क्लास को बस हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं, कल मिलेंगे फिर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।